Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, क्लास 6 Civics का चैप्टर। चैप्टर है रूरल लाइवलीहुड। रूरल लाइवलीहुड देखिए, अब ये रूरल अर्बन रूरल अर्बन कितने सारे चैप्टर इसी नाम से हो गए ना, लेकिन यहां पे चैप्टर जो है वो आपको एक स्पेसिफिक डिटेल बताने वाला है। क्या डिटेल बताने वाला है, सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो लेक्चर में बताऊंगा। पहला वीडियो लेक्चर है नए चैप्टर का, और जैसे अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि जो पहला वीडियो होता है वो क्या होता है, एक इंट्रोडक्टरी वीडियो होता है, जिसमें मैं आपको चैप्टर के बारे में बेसिक इंट्रोडक्शन देता हूं कि चैप्टर किस बारे में है, वह चीज बताता हूं। तो देखिए चैप्टर क्या है हमारा, ठीक है, connect with the previous chapters. अभी जो हमने प्रीवियस चैप्टर्स पढ़े तो उनके यूनिट्स किस तरह से थे, तो एक चैप्टर में हमने डाइवर्सिटी को जाना, समझा कि डाइवर्सिटी क्या होती है, ठीक है। डाइवर्सिटी होती ही होती है और हर जगह होती है, लैंग्वेज के बेसिस पे हो जाती है, कास्ट के बेसिस पे हो जाती है, रिलीजन के बेसिस पे हो जाती है, कितने सारे अलग अलग फैक्टर्स हैं जिन कारण से हमें डाइवर्सिटी देखने को मिलती है सोसाइटी में। बोलो हाँ, ठीक है। तो हमने डाइवर्सिटी को समझा, गवर्नमेंट को समझा हमने कि गवर्नमेंट किस तरह से काम करती है, क्या होती है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के की एलिमेंट्स क्या होते हैं, ये सब कुछ पढ़ा हमने इस साल Civics में, ठीक है। तो सिक्स्थ Civics में आपने क्या क्या पढ़ा मैं वो रिकॉल करवा रहा हूं। फिर अभी क्या देखा हमने, एडमिनिस्ट्रेशन को देखा हमने। तो हमने रूरल एरिया मतलब क्या है कि गांव में किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन चलता है, और अर्बन एरिया मतलब शहर में किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन चलता है। तो उस एडमिनिस्ट्रेशन को समझा कि रूरल और अर्बन दोनों जगह पे एडमिनिस्ट्रेशन कैसा होता है, कैसे चीजें चलती है, क्या होता है क्या नहीं होता है, उस चीज को हमने समझा रूरल और अर्बन एडमिनिस्ट्रेशन में। तो अब देखो क्या है, ये जो पूरी कहानी है हमारी, ठीक है, इस पूरी कहानी के साथ में आपको इस चैप्टर को जोड़ना है। जब आपने इतना कुछ पढ़ा कि गवर्नमेंट होती है, डाइवर्सिटी होती है, कैसे काम चलता है गांव में शहर में, तो गांव में आपने क्या करा, गवर्नमेंट का साइड तो देख लिया, लेकिन लोगों का साइड देखा क्या अभी बताओ? नहीं देखा ना। रूरल लाइवलीहुड मतलब गांव का जीवन कैसा है, गांव में लोग क्या करते हैं, कैसे रहते हैं, क्या दिक्कतें होती है उन्हें, क्या दिक्कतें नहीं होती है, वो सारी चीजें आप इस चैप्टर में जानने को मिलेगी आपको, ठीक है। स्टोरीज होंगी, बहुत सारी स्टोरीज होंगी। जैसी स्टोरीज आपने क्या करी है अभी आगे जो चैप्टर पढ़ के आए ना, ठीक है, पीछे मतलब पीछे जो चैप्टर पढ़ के आए हैं, जिन चैप्टर्स में आपने तरह तरह की स्टोरी देखी बहुत सारे लोगों की, वैसी ही स्टोरीज आपको इस चैप्टर में भी जानने को मिलेगी। तो चैप्टर जो है पूरा स्टोरीज से भरा पड़ा है, ठीक है। तो अब देखो क्या है, तो in this chapter we will look at the different ways in which people earn their living in villages, ठीक है। तो हम क्योंकि अब रूरल लाइवलीहुड की बात कर रहे हैं, गांव में कैसे जीवन चलता है, तो हम वही देखेंगे कि गांव में लोग कैसे अपना जीवन यापन करते हैं, लोग कैसे चीजें कमाते हैं, कैसे पैसा खर्च करते हैं, क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। तो गांव के पर्सपेक्टिव से हम चीजों को समझेंगे, ठीक है। अब क्या है आगे, we will we will examine whether people have equal opportunities to earn a living. अब देखो गांव में क्या है कि गांव में हर इंसान पैसा कमा रहा है, छोटा किसान भी बड़ा किसान भी, लेकिन सवाल ये उठता है क्या सभी लोग बराबर ढंग से कमा रहे हैं, मतलब क्या हर इंसान के पास बराबर पैसा है, ठीक है। तो ये वही चीज है क्या कि whether people have equal opportunities to earn a living और नॉट, क्या समानताएं, इक्वालिटी है या नहीं है। अब मैंने आपसे जो कहा ना connect the connect this chapter with the previous chapters, तो अब आपको ध्यान हो तो यहां पे डाइवर्सिटी में हमने इक्वालिटी की बात करी थी, ध्यान आया कुछ? तो उसी तरह से सवाल फिर उठता है, तो we will examine whether people have equal opportunities. पैसा तो सभी कमा रहे हैं, लेकिन क्या इक्वल अपॉर्चुनिटीज है लोगों के पास? नहीं है, उस चीज को भी डिस्कस करेंगे हम। आगे क्या है, we will look at the similarities in their life situation and problem and the problems that they face, ठीक है। फिर एक और चीज क्या देखेंगे, एक और कॉम्प्रिहेंसिव वे में हम किस पार्ट को देखने वाले हैं, हम देखेंगे कि उनकी लाइफ में क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, क्या सिमिलैरिटीज है उनकी लाइफ में जो अलग अलग कैटेगरी के लोग रह रहे हैं गांव में। गांव में बड़ा किसान भी रहता है, गांव में ही छोटा किसान भी रहता है, उनकी लाइफ कैसे सिमिलर है, कैसे डिफरेंट है, क्या चैलेंजेस है, क्या नहीं है। तो एक तरह से क्या है, आपको पूरे गांव की शेयर सैर जो है वो मैं करवाने वाला हूं, ठीक है। गांव में क्या समस्याएं क्या नहीं है, वो सब कुछ हम इस चैप्टर में क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। तो I hope आपको थीम समझ में आई है। अब आप क्या कर सकते हो, understand the heading of the chapter, तो आप चैप्टर के साथ बहुत अच्छी तरह से रिलेट कर सकते हो कि रूरल गांव में कैसे लोगों का जीवन चलता है, रूरल लाइवलीहुड, गांव में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, उस चीज को आपको इस चैप्टर में जानने को मिलेगा। फाइन, तो ये हमारे चैप्टर की थीम हो गई, मैंने थीम आपको बता दी है। टॉपिक्स क्या क्या होने वाले हैं, तो दे, जैसे देखो अब यहाँ पे आप देखोगे तो कितना काम हो रहा है यहाँ पे, ये क्या ककड़ी वकड़ी बेच रहा है ठेले पे इंसान, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, तो यहाँ पे जैसे आप देखेंगे तो कोई खेती कर रहा है कुछ, ठीक है। यहाँ पे स्प्रे हो रहा है दवाइयों में, फिर फिर और देखेंगे यहाँ पे क्या हो रहा है, तो यहाँ पे भी कुछ लोहे वोहे का काम चल रहा है, चिड़िया बैठी है, दुकान भी लगी है एक छोटी सी। तो गांव में क्या क्या होता है, गांव में सिर्फ खेती नहीं होती है, खेती के अलावा भी बहुत सारी चीजें होती है, क्या होता है क्या नहीं होता है, सारा सब कुछ आपको इस चैप्टर में जानने को मिलेगा, ठीक है, चिंता मत करना। तो अब देखो क्या क्या है, what we are going to study in this chapter, कौन कौन से टॉपिक्स हैं हमारे पास, ये सारे टॉपिक्स हैं। तो इन टॉपिक्स में हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, कलपट्टू विलेज के बारे में पढ़ेंगे। कलपट्टू विलेज कहाँ है, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा मैं आपको कलपट्टू विलेज के बारे में, वहां पे लोग क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, कहाँ है विलेज, ये सारी चीजें हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। फिर क्या है, तो हम गांव के लोगों के बारे में देखेंगे, गांव के लोगों की कहानी देखेंगे। तो थुलासी के बारे में पढ़ेंगे, शेखर के बारे में पढ़ेंगे, and on being in depth, तो डेप्थ मतलब क्या होता है, कर्ज में। तो हम देखेंगे गांव में लोग कर्ज में भी डूब जाते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं कर्ज कोई पानी, कर्ज मतलब क्या है कि जैसे किसी ने किसी प्रकार का लोन लिया है तो उस लोन के चलते क्या है, वो परेशान हो जाता है, उस लोन में फंस जाता है। कैसे, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। फिर रामालिंगम एंड कुर्तम्मा, ठीक है, रामालिंगम कौन है, कुर्तम्मा कौन है, इनके बारे में भी कहानी है पूरी, वो भी मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। ये सब कलपट्टू गांव के लोग हैं, तो ये कलपट्टू गांव के बारे में, ये ऊपर के तो ये है ना, तो ये पूरी कहानी जो है कलपट्टू गांव से जुड़ी हुई रहेगी। ये चार वीडियो लेक्चर्स में हम कलपट्टू गांव की कहानी को पढ़ेंगे, समझेंगे, ठीक है। फिर क्या है, टेरेस फार्मिंग इन नागालैंड, तो कलपट्टू गांव से हम कहां पहुंचेंगे, नागालैंड में भी पहुंच जाएंगे। नागालैंड में जाके देखेंगे कि नागालैंड में टेरेस फार्मिंग कैसे की जाती है, ठीक। अब फिर क्या है, agricultural labourers and farmers in India. India में एग्रीकल्चरल लेबर्स कौन है, ठीक है, इंडिया में जो एग्रीकल्चरल लेबर्स हैं, जो फार्मर्स हैं, उनकी क्या कहानी है, उस चीज को मैं आपको इसमें बताऊंगा कि दोनों चीजें देखो, लेबरर्स एंड फार्मर्स, तो फार्मर्स ही कभी-कभी लेबरर्स का काम भी कर रहे हैं, कैसे क्या, वो भी आपको मैं बताऊंगा। फिर क्या है, अरुणा एंड पारीवेलन, ठीक है, तो अरुणा एंड पारीवेलन की भी कहानी है कि जैसे मैंने आपको बताया ना कि क्या है, सिर्फ खेती नहीं करते, खेती के अलावा भी दूसरी चीजें करते हैं। तो खेती के अलावा दूसरी चीजें क्या है, तो यहां पे हम इनकी स्टोरी से समझेंगे कि ये लोग क्या करते हैं। और लास्ट में रूरल लाइवलीहुड के बारे में हम कुछ जानेंगे कि रूरल लाइवलीहुड में एक बार फिर से कॉम्प्रिहेंसिव तरह से आप कह सकते हो पूरा चैप्टर ये कहानी थी, कहानी के बाद में समअप करेंगे कि लोगों ने क्या क्या किया और अल्टीमेटली क्या बचता है फिर आपका एनसीईआरटी सोल्यूशन, तो एनसीईआरटी सोल्यूशन को भी डिस्कस करेंगे। ये पूरा फ्रेमवर्क है, ये पूरा ग्राउंड है हमारे चैप्टर का। इस पूरे ग्राउंड में हमें क्या करना है, फुटबॉल खेलना है नहीं, ठीक है, पूरे चैप्टर को समझेंगे, मतलब वो बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक्स होने वाले हैं, थीम भी क्लियर हो गई है, किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. इसी के साथ हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है, ठीक है। बेसिक इंट्रोडक्टरी लेक्चर था, समझ गए आप चैप्टर किस बारे में है। एक चीज और समझ लीजिए क्या, कि magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारी चीजें यूं ही सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप क्या कर सकते हो, बहुत आसानी से पढ़ सकते हो, समझ सकते हो। आपको क्या करना है, आपको घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी magnet brains के बारे में बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में चैप्टर के पहले पार्ट के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम हमारे चैप्टर का पहला टॉपिक पढ़ेंगे जो है कलपट्टू विलेज। कलपट्टू विलेज, इस टॉपिक का नाम सुनते से सबसे पहले आपके मन में सवाल आता होगा, कलपट्टू विलेज कहां पे है। अब कौन कौन गया है कलपट्टू विलेज, वो हाथ ऊपर करेंगे, ठीक है, हो सकता है आप में से कोई भी ना गए हो। तो कलपट्टू विलेज कहां है पहले देखो जरा, तो वेयर इज कलपट्टू विलेज, इस चीज को समझते हैं हम। तो ये हमारा प्यारा देश, ठीक है, हमारा अपना भारत। अब इंडिया में क्या है, इंडिया में आप देखोगे तो नीचे जो सदर्न स्टेट्स हैं, साउथ में एक स्टेट है हमारा तमिलनाडु, ठीक है। ये तमिलनाडु स्टेट में क्या है, तमिलनाडु स्टेट में कोस्टल रीजन पे, कोस्टल रीजन समझते हो क्या होता है, जैसे ये समुद्र है ना, तो समुद्र के पास वाला जो एरिया रहता है इसे कहते हैं कोस्टल रीजन, ठीक। तो कोस्टल रीजन में, तमिलनाडु के पास कोस्टल रीजन में क्या है, एक गांव है जिस गांव का नाम क्या है, जिस गांव का नाम है कलपट्टू। और कलपट्टू गांव के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि पूरे चैप्टर में जो भी कहानियां आप पढ़ोगे वो सारी कहानियां कहां की है, कलपट्टू विलेज की है। सारे लोग कलपट्टू विलेज के आएंगे, सारे लोगों के साथ साथ में उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया वो सारी चीजें भी आपको कलपट्टू विलेज के बारे में ही जानने को मिलेगी। तो इस सेंस में कलपट्टू विलेज क्या हो गया, एक बहुत इंपॉर्टेंट गांव हो गया, इसे पढ़ना इसे समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। देखिए तो village that's close to the sea coast in Tamil Nadu, ठीक है, ये तमिलनाडु है, तमिलनाडु में यहाँ पे कोस्टल एरिया में एक गांव है कलपट्टू, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो अब क्या होता है, एक्टिविटीज इन दी विलेज, ठीक है। तो ये जो गांव है यहाँ पे क्या क्या होता है, देखो लाइवलीहुड समझना है, मैं चैप्टर समझो, रूरल लाइवलीहुड मतलब गांव में लोग कैसे रह रहे हैं, क्या कर रहे हैं। तो अब हम कलपट्टू विलेज के रेफरेंस के साथ ही चीजों को जानते जाएंगे, समझते जाएंगे। तो लोग क्या करते हैं यहाँ पे, तो as in other villages here too there is non farm work such as making baskets, utensils, pots, ठीक है, ब्रिक्स, बुलक कार्ट्स एक्सेट्रा। तो जैसे क्या होता है दूसरे विलेज गांव में जिस तरह से काम होता है उसी तरह से यहां पे भी क्या हो रहा है, हमें जगह जगह क्या देखने को मिल जाएंगे, नॉन फार्म एक्टिविटीज परफॉर्म होते देखेंगे। नॉन फार्म एक्टिविटीज क्या होता है, मतलब ऐसे काम जो आ, खेती के नहीं है, ठीक है, खेती के अलावा, देखो गांव है तो गांव में खेती तो होगी, दिखती बात है, बाकी खेती के अलावा भी दूसरे काम होते हैं। क्या होते हैं दूसरे काम खेती के अलावा, तो as in other villages here too there is non farm work such as making baskets. Basket बनाई जाती है। बास्केट पता है कैसी बनाई जाती है, ये वाली प्लास्टिक वाली मत सोच लेना। आप देखोगे यहाँ पे क्या है, तो बैम्बू स्टिक्स से, ठीक है, दूसरे नेचुरल मटेरियल से बास्केट वीविंग का काम होता है। ये काम क्या है, नॉन फार्म एक्टिविटी में आ गया, बास्केट बना बना के बेचेंगे, ठीक है। और क्या है, तो there are people who provide services such as blacksmith, लोहार जो होते हैं, लोहार समझते हो क्या होता है, तो जैसे जो लोहे से सामान बनाते हैं ना, लोहे से क्या बनाएंगे, वो एक्स बनाएंगे, हथौड़ा बनाएंगे, सारी चीजें बनाएंगे। तो ब्लैकस्मिथ भी है यहाँ पे। तो बहुत सारे लोग हैं जो अलग अलग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो there are people who provide services such as blacksmiths, nurses, teachers. Teachers तो हर जगह मिलेंगे, और टीचर्स नहीं होंगे तो देश कैसे बनेगा बताओ, ठीक है। तो टीचर्स, वॉशरमैन, वीवर्स, बार्बर्स, ठीक है, साइकिल रिपेयर, साइकिल रिपेयर की शॉप भी है, तो छोटे बच्चे जो साइकिल लेके जाते हैं, पंचर हो गई है अंकल, ठीक है, तो अंकल क्या करते हैं उसका फिर टायर सुधार देते हैं। तो इस तरह से क्या है, cycle repair, machine mechanics and so on. तो ये सर्विसेज प्रोवाइड करने वाली भी एक कैटेगरी जो आपको यहां पे देखने को मिलेगी। आगे क्या है, there are variety of small shops such as tea shops, grocery shop, barber shop, a cloth shop, a tailor and two fertilizer and sheet shops, ठीक है। तो अब ऐसा भी नहीं कि गांव बहुत ही पिछड़ा है कि यहाँ पे नेटवर्क ही नहीं मिल रहे हैं, ऐसे भी गांव होते हैं ना, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको वैरायटी ऑफ सर्विसेज भी मिलेगी, अलग अलग तरह के सर्विसेज मिल जाएंगे, तो शॉप्स देखने को मिल जाएंगे। अब इसमें क्या है, तो अभी शॉप्स में देखेंगे आप तो टिफिन सेंटर भी चल रहा है बाजू में ही, ठीक है, टिफिन सेंटर चल रहा है, इंडिविजुअल्स अपनी दुकान खोल खोल के बैठे हैं, सारी चीजें चल रही हैं। तो इस तरह से आप देखोगे तो गांव है, रूरल लाइवलीहुड। तो रूरल एरिया में क्या है आप देखोगे, जैसे आगे क्या है, रूरल एरिया की अगर हम बात करते हैं तो the village is surrounded by low hills, paddy is the main crop that is grown in irrigated lands.
Most of the families earn a livelihood through agriculture. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि most of the families earn a livelihood through agriculture. तो नो डाउट गाँव है तो रूरल एरिया में मेन एक्टिविटी एग्रीकल्चर ही रहेगा। रूरल एरिया में मेन काम जो लोग कर रहे होंगे वो खेती ही करेंगे, ठीक है। लेकिन आपने अभी आगे क्या देखा कि खेती के अलावा भी दूसरे काम होते हैं, जो हमने क्या किया, जो हमने डिस्कस किया कि हाँ खेती के अलावा भी ये ये काम हो रहे हैं और लोग इस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं। तो these are the multiple works which people are performing, ठीक है, इन कलपट्टू। तो कलपट्टू एक गाँव जो है वहाँ पर ये भी दूसरे काम हो रहे हैं, ठीक है। अब क्या है आगे अगर जैसे देखें तो there are some coconut groves around, cotton sugar cane plantations are also grown and there are mango orchards, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, कॉटन और शुगर प्लांटेशन फील्ड्स भी आपको देखने को मिल जाएगी, स्पेलिंग नहीं कर लेना, ठीक है। उसके बाद में क्या, मैंगो, मैंगो ऑर्चर्ड्स मतलब क्या है कि आपको आम के बागीचे देखने को मिलेंगे। आम के बागीचे, कभी जाना आम के बागीचे में कितना मजा आता है। तो उस तरह से क्या है कि लोग खेती कर रहे हैं, खेती के साथ साथ में आपको कोकोनट ग्रूव्स भी देखने को मिल जाएँगे। तो आप देखोगे साउथ इंडिया में क्या कोकोनट्स जो रहते हैं तो कोकोनट्स को बेचा जाता है, फिर सारी चीजें की जाती है, मतलब फार्मिंग कर रहे हैं लोग उस चीज की। तो ये मैंने आपको एक ब्रॉड आउटव्यू दे दिया जो आपका पहला टॉपिक था चैप्टर का, क्या कलपट्टू विलेज कहाँ पे है, क्या होता है, कैसे होता है, वो सारा मैंने आपको समझा दिया। तो आई होप आपको ये एग्जाम्पल से समझ में आया कि लोग क्या काम कर रहे हैं गाँव में, सिर्फ खेती नहीं करते, खेती के अलावा भी क्या है, एक साइड इनकम इन सारी चीजों से आ रही है। उसके अलावा no doubt agricultural is a dominating work which is being performed in rural areas. गाँव में खेती तो होती ही होती है, ठीक, गाँव में खेती तो होती ही होती है। अब हम आगे क्या पढ़ेंगे सब्सिक्वेंटली वो भी समझ लो। तो let us now try to focus on the people of Kalpattu. अब कलपट्टू के जो लोग हैं ना, अब उनके ऊपर भी फोकस करते हैं हम कि वो लोग क्या काम करते हैं। Let us now try to focus on the people of Kalpattu, वो लोग क्या काम करते हैं। तो अब हम अलग-अलग एक एक इंडिविजुअल्स की, शेखर वगैरह जैसे सबकी कहानी से समझेंगे कि एक बड़ा किसान जो है वो क्या कर रहा है, एक छोटा किसान जो है वो क्या कर रहा है, एक, आ, मतलब कह सकते हैं मिडिल क्लास किसान जो है जिसके पास थोड़ी जमीन है, बहुत ज्यादा भी नहीं है और ऐसा भी नहीं कि है ही नहीं, जो एक मिडिल क्लास फार्मर है वो क्या कर रहा है। तो ये सारे लोग क्या कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, उस चीज पे अब हम क्या करने वाले हैं, फोकस करने वाले हैं आगे। फाइन, तो वो सारी चीजें हम पढ़ेंगे, समझेंगे। आई होप चीजें यहाँ तक क्लियर है, आपको किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। अगर डाउट है तो क्या करना है, कमेंट सेक्शन आपका इंतजार कर रहा है। इसी के साथ हमारा वाला टॉपिक कंप्लीट होता है। Magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ सिस्टमैटिक वे में अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिसे आप क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, अपना सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको देखो अपना जो भी मोबाइल, लैपटॉप, टैबलेट है उसमें यूट्यूब चैनल पर या वेबसाइट पर जाके डायरेक्ट वीडियो लेक्चर्स को देखना है, फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं आप, और ठीक है, सारे video lectures free of cost available है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताइए magnet brains के बारे में। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning with Magnet Brains. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम थुलासी के बारे में पढ़ेंगे। अब आप बोलेंगे थुलासी कौन है, ठीक, तो पहले हम पिछले वीडियो से रिलेट करते हैं। पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था? पिछले वीडियो में हमने कलपट्टू विलेज जो है, तो कलपट्टू विलेज की कहानी पढ़ी थी। मैंने आपको क्या बताया था कि कलपट्टू विलेज कहां है, वहां पे लोग क्या करते हैं, ये सारी चीजें। अभी चैप्टर से रिलेट करो इस टॉपिक को। चैप्टर क्या है हमारा? Rural livelihood. Rural livelihood की जब आप बात करते हैं तो रूरल लाइवलीहुड में क्या है कि हम ये देख रहे हैं कि गांव में लोगों का जीवन यापन कैसे होता है, गांव में लोग कैसे रहते हैं, ठीक है, क्या काम करते हैं, वो कहां से पैसा कमाते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, एक हिंट दिया था कि ब्रॉड लेवल पे गांव में क्या-क्या काम होते हैं। अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम स्पेसिफिकली गांव के लोगों की कहानी पढ़ेंगे, ठीक है। कहानी मैं आपको सुनाऊंगा, कहानी पढ़ना थोड़ी ना पड़ती, कहानी तो मजे से सुनना होती है, तो मैं आपको कहानी सुनाऊंगा, ठीक है। कहानी किसकी? कहानी थुलासी की। हम थुलासी की कहानी से समझेंगे कि किस तरह से क्या काम किया जाता है गांव में, ठीक है। अब थुलासी एक इंसान है, ठीक है। थुलासी कौन है बताऊंगा मैं आपको। थुलासी एक इंसान है, लेकिन उस इंसान के थ्रू हमें इन जनरल सभी लोगों की कहानी समझ में आएगी। जैसे क्या है, थुलासी कौन है, तो हमारे पास फोटो नहीं है थुलासी की, ठीक है। थुलासी क्या है, एक कैरेक्टर है जो हमारी स्टोरी में आने वाला है। तो वो कलपट्टू विलेज की एक, मतलब कलपट्टू विलेज में रहने वाली एक महिला है। अब जो क्या है, तो it is the story of a landless labour in Kalpattu village. वो एक लैंडलेस लेबर है। लैंडलेस लेबर क्या होता है? देखो, थुलासी की कहानी आपको सभी लैंडलेस लेबर की कहानी के बारे में बताएगी। मतलब जो थुलासी फेस कर रही है उसके जीवन में, लगभग लगभग उसी तरह की चीज क्या है, लगभग लगभग उसी तरह की चीज सभी लोग, सभी लैंडलेस लेबर फेस कर रहे होंगे, ठीक है। तो अब यहां पे क्या देखने को मिलता है, क्या जानने को मिलता है हमें कि थुलासी जो है, तो पहले लैंडलेस लेबर समझा देता हूं। लैंडलेस लेबर मतलब क्या है कि अब गांव में आप सोचते हैं खेती कर रहे होंगे हर इंसान, ठीक है, खेती कर रहा है चलो, लेकिन खेती के अलावा भी दूसरे काम होते हैं। अब जो खेती भी कर रहा है तो जरूरी नहीं कि हर इंसान के पास अपना खुद का खेत हो। थुलासी उन्हीं में से एक है। लैंडलेस मतलब इनके पास खुद की जमीन नहीं है, ये दूसरों की जमीन में काम करते हैं और इन्हें बदले में पैसा मिल जाता है, ठीक है। तो थुलासी उसी तरह से क्या एक लैंडलेस लेबर है। अब देखते हैं उसका जीवन कैसे चलता है। तो अब जब उसके पास खुद की जमीन नहीं तो वो कहां काम करती है? वो काम करती है रामालिंगम की जमीन पर, ठीक है, रामालिंगम्स लैंड। तो रामालिंगम कौन है अब यहाँ पे? तो रामालिंगम एक बड़ा किसान है। रामालिंगम जैसे बड़े किसान कौन, मतलब कि उसका जीवन कैसे चलता है वो हम आगे वीडियो में समझेंगे कि रामालिंगम की लाइफ में क्या है क्या नहीं है। तो बाकी थुलासी के जीवन की अगर बात करें तो वो रामालिंगम की जमीन पे काम करती है। अब थुलासी की तरह और भी बहुत सारे लोग होते हैं, many workers use to work under him, ठीक है। तो थुलासी की तरह और भी बहुत सारे वर्कर्स हैं जो रामालिंगम के खेतों पे काम करते हैं। अब आप बोलेंगे काम करते क्या हैं ये लोग, तो देखिए थुलासी की कहानी के थ्रू मैं आपको बताऊंगा आगे क्या होता है कि थुलासी अपने पेरेंटल विलेज में जब थी, मतलब जब शादी होकर नहीं आई थी वो कलपट्टू, उससे पहले से क्या कर रही है वो, उससे पहले से वो काम कर रही है। वो कहती है कि वो सुबह आठ बजे से साढ़े चार बजे तक खेतों में काम करती है, ठीक है। अब जो बड़े किसान होते हैं तो जैसे रामालिंगम है, इनके पास ज्यादा जमीन होती है, ज्यादा जमीन होती है तो इसका मतलब क्या है कि इन्हें मदद के लिए और लोग लगेंगे। अब मदद के लिए और जो लोग लगते हैं तो उसमें थुलासी जैसे जो लैंडलेस लेबर्स रहते हैं वो इन लोगों की मदद करते हैं, वो इनके काम में हाथ बटाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि रामालिंगम की जो वाइफ है कुरुथम्मा, तो कुरुथम्मा क्या करती है, रामालिंगम की वाइफ जो है वो सुपरवाइज करती है सारे लेबर्स को, सारे लेबर्स को सुपरवाइज करती है किस चीज में, जो वो पेडी कल्टीवेशन कर रहे हैं। पैडी कल्टीवेशन क्या होता है, मतलब राइस कल्टीवेशन, चावल जो धान होता है ना, धान की खेती की जाती है। अब जैसे अगर आप देखोगे तो धान की खेती कहां की जाएगी, जहां बारिश बहुत ज्यादा होती है। तमिलनाडु में हमारा गांव है, ठीक है, कलपट्टू। तो तमिलनाडु में क्या हो रहा है, यहाँ पे धान की खेती की जा रही है। अभी जो धान की खेती की जा रही है तो इसमें क्या होता है, इसमें जैसे आप देखोगे बहुत सारी प्रोसेस रहती है। आप सैपलिंग को प्रिपेयर करते हो पौधे को, फिर क्या होता है थोड़ा बड़ा होता है जब उसे रोपा जाता है, मतलब उसको प्लांट किया जाता है, ट्रांसप्लांट किया जाता है, एक जगह से निकाल के इस तरह से पानी में लगाया जाता है, ठीक है। बहुत सारी मूवीज में भी देखा होगा आपने, तो पौधे को ऐसे लगाया जाता है पानी में। अब जब वो लगाया जाता है तो आपको क्या करना पड़ता है, कंटिन्यूसली ऐसे बैंड होके काम करना पड़ता है। तो अब जो थुलासी है ना, तो वो क्या काम करती है आपको समझ में आ गया, वो इस तरह से खेतों में काम करती है और फिर वो अपनी पूरी स्टोरी नरेट करती है। अब स्टोरी सुनते जाओ, बढ़िया पॉपकॉर्न का पैकेट ले लो, बैठो और सुनो। क्या कि थुलासी जो है, तो थुलासी बताती कि जब वो अपनी यंग एज में थी तब वो बहुत अच्छी तरह से काम कर लेती थी, एनर्जेटिक थी ना, फटाफट फटाफट काम कर लेती थी। लेकिन क्या होता है over the period of time अब वो कंटिन्यूसली जब बेंड होके काम करती तो क्या होता है, उसकी कमर में दर्द होता है। ये बताता है कि लेबर्स जो होते हैं तो एक्सट्रीम फिजिकल लेबर में एंगेज रहते हैं, जिसके चलते वो उनकी बॉडी जो है वो थकने लगती है। फिर फिर क्या है, जब पैसे की बात आती है तो रामालिंगम उसे फोर्टी रुपीज पर डे देता है, आप लोगों के एक चॉकलेट के पैसे के बराबर दिन भर काम करना पड़ता है। तो फोर्टी रुपीज पर डे देता है, जो कि बहुत कम है, लेकिन थुलासी के पास में कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। और मान लो कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है क्या कि जहां पे उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, तो उन्हें क्या करना पड़ता है, उन्हें ना चाहते हुए भी कम पैसों में काम करना पड़ता है। फिर थुलासी अपने हस्बैंड के बारे में भी बताती है क्या कि थुलासी के जो हस्बैंड है तो वो भी क्या करते हैं, वो भी इसी तरह से, क्योंकि लैंडलेस लेबर है, जमीन नहीं है, तो वो भी इसी तरह से क्या करते हैं, दूसरे के खेतों पे काम करते हैं। दूसरों के खेतों पे क्या काम करते हैं, तो वो वीडीसाइड्स, पेस्टिसाइड्स जो होते हैं वो स्प्रे करने का काम करते हैं, दवाइयां, दवाइयों का छिड़काव किया जाता है ना फसलों पे, वो काम करते हैं वो, ठीक है। फिर क्या होता है कि अब ये जो काम रहता है ना इनके पास, एग्रीकल्चरल फील्ड पे जो काम रहता है, तो ये साल भर के लिए नहीं रहता है, मतलब कि पूरे टाइम काम नहीं रहता है। जैसे यहाँ पे आप समझो इस चीज को, क्या क्या आप देख रहे हो, तो ये एक पूरा एनुअल कैलेंडर है आपके पास में। तो अगर आप देखोगे तो बारह महीने में से क्या है, चलो जून में बारिश हुई है तो बारिश के टाइम पे क्या है, they started preparing saplings, saplings prepare कर लेते हैं कि हाँ पौधा लगाना है, पौधा रोपण करना है। फिर क्या है ट्रांसप्लांटिंग, तो वो इस तरह से सैपलिंग्स को प्लांट करते हैं। वीडिंग, वीडिंग मतलब क्या होता है कि मान लो अनवांटेड प्लांट्स अगर ग्रो हो जाते हैं, जब खेत में फसल उगती है ना तो फसल के साथ में क्या है, कुछ ऐसे भी घास फूस ये सारी चीजें ग्रो करने लगती है जिसकी आपको जरूरत नहीं है। Unwanted plants are known as weeds. तो ये वीड्स को क्या कर दिया जाता है, निकाला जाता है, तो उसमें भी लोगों के लेबर लगेगा आपको। फिर लास्ट में जब फसल पक के तैयार हो जाएगी नवंबर दिसंबर तक, तो उसे हार्वेस्ट कर लिया जाता है। तो इतने टाइम पीरियड में तो काम है इनके पास, लेकिन what about this time period, ठीक है, इस टाइम पीरियड में वो क्या करेंगे बताओ जरा। इस टाइम पीरियड में तो उनके पास कोई काम नहीं रहेगा। तो इस टाइम पीरियड में जब कोई काम नहीं रहेगा तो उस समय पे क्या होता है, उस समय पे अब इनको बहुत हार्डशिप फेस करना पड़ती है, काम नहीं है। तो आ, आ, थुलासी क्या बताती है कि फिर उनके हस्बैंड जो है तो वो आ, दूसरे काम करते हैं, जैसे क्या है रेत उठाना, ठीक है, लेबर की तरह बाहर कहीं काम कर लेना, तो ये काम किया जाता है उनके द्वारा। अब आप बोलोगे ये काम क्यों कर रहे हैं, देखो काम चाहे उनके पास में परमानेंट अगर देखा जाए तो एग्रीकल्चरल फील्ड पे बारह महीने नहीं रहेगा, लेकिन साल के बारह महीने ही उन्हें अपने खर्चे तो रहेंगे, खाना तो पड़ेगा ना उन्हें, ठीक है। तो इस तरह से जब वो अपने खर्चे रहेंगे तो अपने खर्चे पूरे करने के लिए उन्हें काम भी करना पड़ेगा, ठीक, सर्वाइव करने के लिए काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है। Some way और the other they are required to earn their livelihood, उन्हें अपना जीवन यापन के लिए पैसा तो कमाना ही पड़ेगा। तो वो इस तरह से क्या करते हैं, काम करते हैं। अब देखो थुलासी की कहानी से आपको क्या समझना है कि सारे लैंडलेस लेबर जो है उनका जीवन कुछ इस तरह से ही चलता होगा गांव में, जब लैंडलेस लेबर्स की बात की जाती है तो। अब क्या है, तो nearly two fifth of all rural families are agricultural labour in our country. Two fifth मतलब अगर मान लो पांच लोग हैं तो पांच में से दो लोग हमारे देश में क्या है, ठीक है, दो परसेंट मतलब दो हिस्सा जो है पांच में से वो क्या है लैंडलेस लेबर, उनके पास खुद की जमीन नहीं है, दूसरों के खेतों में काम करते हैं। थुलासी अपनी कहानी में ये भी बताती है जैसे इनके पास कोई सेविंग्स नहीं रहते हैं, उनकी फैमिली में जो उनकी बेटी है वही उनका क्या है, जॉय है, ठीक है। तो लेकिन वो कभी बीमार हो जाती है, पैसे सेविंग्स नहीं रहते तो उधार लेना पड़ता है, उधार लिया, फिर उन्होंने उधार चुकाने के लिए अपनी गाय बेच दी। तो इस तरह से क्या है कि जीवन संघर्ष में रहता है, पैसों की दिक्कत रहती है और मेहनत बहुत ज्यादा करना पड़ती है। क्लियर? फिर क्या है, there are some who have small plots and land while others like Thulasi are landless. तो अब आप ये जब फार्मर्स की, पीजेंट्स की बात कर रहे हैं कहां पे, गांव में, तो वहां पे क्या है कि कुछ तो लैंडलेस होते हैं थुलासी की तरह, लेकिन कुछ फार्मर्स जो होते हैं जिनके पास छोटी जमीन होती है, तो अब वो कैसे लाइवलीहुड अर्न करते हैं, उनका कैसे जीवन यापन होता है, ये भी जानना जरूरी है। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, अब यही देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि थुलासी के एग्जाम्पल से आपको लैंडलेस लेबर का जीवन कैसे चलता है वो समझ में आया। अब आप शेखर का एग्जाम्पल देखेंगे, ठीक है, शेखर की कहानी सुनेंगे कि जिनके पास थोड़ी जमीन है उन लोगों का जीवन कैसे चलता है, ठीक है। I hope यहां तक चीजें क्लियर हैं, किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक, magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट इसी तरह से, मतलब इसी तरह से वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में बहुत सिस्टमैटिक ऑर्डर में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप क्या कर सकते हो, घर बैठे बहुत आसानी से अपने मोबाइल, लैपटॉप, टैबलेट जिसमें भी आपको देखना है देख सकते हो। सबसे मजेदार बात क्या है कि सारे video lectures free of cost available है। जी हाँ, तो आपको किसी प्रकार की चिंता नहीं करना है, बस अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी magnet brains के बारे में बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम दूसरी कहानी पढ़ेंगे। जी हां, हम ये देख रहे हैं कि गांव में लोगों का जीवन कैसे चलता है। रूरल लाइवलीहुड पढ़ रहे हैं तो हमने थुलासी के एग्जाम्पल से क्या देखा? थुलासी के एग्जाम्पल से हमने देखा कि जो लैंडलेस लेबर होते हैं, ठीक है, जिनके पास अपनी खुद की जमीन नहीं होती है, उन लोगों का जीवन कैसे चलता है। ठीक है, एक टॉपिक था, मैंने आपको एक स्पेसिफिक वीडियो में बता दिया। अब दूसरे टॉपिक में हमारे पास किसकी कहानी है? दूसरे टॉपिक में हमारे पास कहानी है शेखर की। ठीक है, तो अब देखो शेखर की कहानी क्या है। तो यहां पे बताया गया सबसे पहले कि हु इज शेखर। आप सोचोगे थुलासी के बारे में तो बता दिया सर, शेखर के बारे में बताओ। तो शेखर भी एक क्या है, कलपट्टू विलेज का एक रेसिडेंट है, ठीक है, एक विलेजर है, ठीक, जिसकी फोटो हमारे पास नहीं है, फोटो आ रही है रास्ते में। अभी क्या है, अभी आपको फोटो से कुछ लेना देना भी नहीं है। आप क्या समझो कि शेखर एक कैटेगरी को रिप्रेजेंट करता है, मतलब जो छोटे किसान होते हैं ना, छोटे किसानों को रिप्रेजेंट करता है शेखर। अब छोटे किसानों का जीवन कैसे चलता है उस चीज को हम इस वीडियो में जानेंगे शेखर की कहानी के थ्रू। तो शेखर की कहानी के थ्रू हमें यह समझ में आएगा कि जो छोटे किसान होते हैं, जिनके पास में जमीन होती है लेकिन उतनी ज्यादा नहीं होती है जितनी रामालिंगम के पास में, कम जमीन होती है, तो उन लोगों का जीवन कैसे चलता है। ठीक है, देखो समझो क्या है। तो another farmer, another farmer of Kalpattu, Kalpattu गांव का एक दूसरा किसान है शेखर। अब क्या है यहाँ पे, तो इज ए स्मॉल फार्मर, उसके पास ज्यादा जमीन नहीं है, जमीन क्या है उसके पास में कम है। अब जब कम जमीन है तो उसके पास में बहुत ज्यादा काम भी नहीं होगा। जैसे हमने रामालिंगम के केस में क्या देखा था, रामालिंगम के पास में 20 एकर्स ऑफ लैंड है, ज्यादा जमीन है तो वो क्या करता है, थुलासी जैसे लैंडलेस लेबर्स को हायर कर लेता है और उनसे काम करवाता है अपना, क्योंकि उसके पास काम ज्यादा है। ठीक है, लेकिन अगर बात करते हैं शेखर की, तो शेखर के पास में क्या है, ज्यादा जमीन नहीं है। अब शेखर के पास में जब ज्यादा जमीन नहीं है, ठीक है, तो he is having not enough work to do, ठीक है, उसके पास में इतना ज्यादा काम भी नहीं होगा। अब जब बहुत ज्यादा काम नहीं होता है तो वो क्या करता है, अपने खेत का काम अपने खुद से कर लेता है। ठीक है, तो so they perform farming by their own. They मतलब क्या है कि हम कैटेगरी की बात करें तो जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं, यूजुअली स्मॉल फार्मर्स क्या करते हैं, वो खुद से अपना काम कर लेते हैं, खुद से अपना काम कर लेते हैं, इन द सेंस खेतों में जितना भी काम आ रहा है वो खुद से खत्म कर लेते हैं उतने काम को। अब क्या है, अब देखो एक चीज ये बताई गई है, वो एक दूसरे की मदद भी कर देते हैं। जैसे एक छोटा किसान जो है दूसरे छोटे किसान के खेत पे जाके काम कर लेगा, बदले में वो इसके खेत में आके काम कर लेगा, तो इस तरह से चीजें मैनेज हो जाती। क्यों? क्योंकि इनके पास इतना ज्यादा इनकम नहीं आता है कि ये किसी और को लेबर की तरह हायर कर सके। जैसे राम, रामालिंगम ने हमने क्या देखा था, थुलासी को हायर किया था, तो ये किसी और को हायर नहीं करते अपना, ये खुद से अपना काम निपटाते हैं। अब एक चीज और है यहाँ पे कि they use to depend on loans, ठीक है, still they are dependent on loans. आज भी अगर आप देखोगे तो देश में जो छोटा किसान होता है वो क्या करता है, उसे लोन की जरूरत होती है। लोन की जरूरत क्यों होती है? देखो क्या होता है कि खेती, आप ऐसे मत सोचो कुछ नहीं करना रहता है, आपको फार्मिंग स्टार्ट करने से पहले सीड्स लाना होंगे। अब सीड्स की क्वालिटी भी अच्छी होना चाहिए, आगे बताऊंगा अगर अच्छी क्वालिटी नहीं होगी तो किस तरह से किसान फंस जाता है, ठीक है। तो अच्छी क्वालिटी के सीड्स महंगे मिलेंगे। अब वो सीड्स लेके आए आप, उन सीड्स को फिर आप क्या करते हो, उन सीड्स को आप सो करते हो, ठीक है।
उसके बाद में जब पौधा बड़ा होगा तो फिर क्या होगा, फर्टिलाइजर वगैरह लगेंगे ताकि फर्टिलिटी बढ़ जाए। फर्टिलाइजर से क्या होगा, ज्यादा प्रोडक्शन होगा आपका। फिर आपको मान लो कोई बीमारी लग गई है, बीमारी इन द सेंस खेतों में क्या है, किसी प्रकार के पेस्ट लग गए हैं, ठीक है, किसी प्रकार के जीव जंतु छोटे मोटे कीड़े लग गए, फुद्दी लग गई है, तो उसे क्या करना पड़ेगा, मारने के लिए आपको पेस्टिसाइड्स डालना पड़ेंगे। तो फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स, ठीक है, वीडीसाइड्स, अनवांटेड प्लांट्स ग्रो हो रहे हैं तो कभी कभी हम उसके लिए दवाई डाल देते हैं। तो ये सारी चीजों के लिए क्या लगता है, पैसा लगता है। और फसल जब बड़ी होगी, कटेगी, मंडी में बेच के आओगे तब आपको वापस पैसा मिलेगा। तो उस तरह से क्या है कि यहां पे ये जो पहले से रिक्वायरमेंट रहती है ना इनपुट की, जो पैसा आपको सीड खरीदने के लिए, फर्टिलाइजर खरीदने के लिए लगता है, तो छोटे किसानों को लोन लेना पड़ता है। अब जैसे शेखर ने क्या किया, एक ट्रेडर से लोन ले लिया। अब ट्रेडर बड़े चालाक होते हैं। कैसे चालाक होते हैं? ट्रेडर ने क्या बोला कि मैं आपको लोन तो दे रहा हूं, ले लो लोन, लेकिन जब आपकी फसल ग्रो हो जाएगी तो आप मुझे ही फसल बेचोगे। क्यों? क्योंकि ट्रेडर सस्ते दाम में फसल खरीद लेगा शेखर से, और सस्ते दाम में खरीद के फिर वो अच्छे दाम में बाहर बेच देगा ट्रेडर। तो ट्रेडर इस तरह से क्या करता है, स्मॉल फार्मर्स को एक्सप्लॉइट करता है। समझ रहे हो? देखो रूरल लाइवलीहुड, गांव में कैसे जीवन चलता है लोगों का, वो मैं समझा रहा हूं आपको। तो छोटे किसान लोन के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, और क्या होता है, लोन तो ले लेते हैं वो बहुत आसानी से, लेकिन वो लोन रीपे नहीं कर पाते हैं, या फिर वो लोन के चलते क्या होता है, उनके ऊपर एक तरह से ये कंपल्शन लगा दिया जाता है कि आप आपकी फसल हमें ही बेचोगे। ठीक है, अब क्या करता, मरता क्या नहीं करता। तो वहां पे क्या है, जरूरत थी तो जरूरत के चलते वो लोन लेते हैं, और लोन लेने के बाद में अब उनको अपनी फसलें उसी ट्रेडर को बेचना पड़ेगी। अब क्या होता है कि ज्यादा कुछ बचता नहीं है, ठीक है, at the end of the day अगर आप देखोगे तो छोटे किसानों के पास में ज्यादा सेविंग्स नहीं रहती है, लेकिन वही खर्चा तो साल भर रहेगा, खाना तो साल भर खाना पड़ेगा, दूसरी जरूरतें जो हैं वो तो साल भर चलती रहेगी। तो उसके चलते क्या होता है कि शेखर जो है तो रामालिंगम की एक राइस मिल भी है। राइस मिल मतलब क्या है कि जो पैडी हार्वेस्ट होने के बाद कलेक्ट होके आती है, उस पैडी को क्या किया जाता है, उस पैडी से आप राइस निकालते हो, ठीक है, जो राइस आप खाते हो ना खाने में, वैसा राइस। तो क्या होता है कि वहां पे जो राइस मिल है तो राइस मिल में काम करता है शेखर। कब? जब उसकी फसलें वगैरह सब निकल जाती है, उसके बाद में उसको बाकी और दो पैसा ऊपर कमाना रहता है, तो उसके लिए वो क्या करता है, राइस मिल में जाके काम करता है। तो वो जगह जगह जाएगा राइस मिल में, आ, मतलब जगह जगह जाके पैडी कलेक्ट करेगा, राइस मिल तक पहुंचाएगा, और रामालिंगम उसके बदले में उसे पे करेगा। तो इस तरह से क्या है, वो एक्स्ट्रा काम करता है। एक और एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम होता है स्मॉल फार्मर्स की लाइफ में। तो वो क्या करते हैं, कुछ फार्मिंग के अलावा भी दो पैसे कमाने की कोशिश करते हैं। तो वो कहां से कमाते हैं, तो जैसे शेखर के केस में हमने क्या देखा, source of extra income is a cow. तो उन्होंने गाय पाल के रखी है। गाय पाल के रखी तो गाय क्या पैसे देती क्या उन्हें? नहीं, गाय डायरेक्ट पैसे नहीं देगी, लेकिन गाय से क्या मिलेगा उन्हें, दूध मिलेगा। उस दूध को, उस मिल्क को क्या करेंगे, वो कॉपरेटिव्स में बेच देंगे। तो अब जब आप, आप सेल करोगे उस मिल्क को, तो आपको बदले में क्या मिलेगा, उधर से पैसे मिलेंगे ना। तो उस तरह से क्या है कि there is a extra source of income In case of small farmers, जैसे शेखर के केस में हमने क्या देखा कि उसके पास में काऊ है, गाय है, तो गाय की मदद से क्या करते हैं, गाय की मदद से दो पैसे ज्यादा कमा लेते हैं। ठीक है, तो अब जो शेखर की कहानी सुनी आपने पूरी, इससे आपको क्या समझ में आया? इससे आपको यह समझ में आया कि रूरल एरिया में, ग्रामीण क्षेत्र में, एक तो लैंडलेस लेबर की कहानी हमने देख ली कि उनका जीवन कैसे चलता है, वो कहां से पैसा कमाते हैं। दूसरा आपने स्मॉल फार्मर की कहानी देख ली है कि स्मॉल फार्मर्स कहां से पैसा कमाते हैं। ठीक है, अब मैंने आपको दोनों जो कहानियां सुनाई तो उसमें आपको एक चीज समझ में आई कि हार्डशिप ज्यादा है, समस्याएं ज्यादा है, दिक्कतें ज्यादा हैं। अब यही दिक्कतें इनके लिए क्या करती है, कभी-कभी कर्ज का जाल बन जाती है, डेप्ट ट्रैप बन जाती है। क्या होता है डेप्ट ट्रैप, कैसे कर्ज का जाल बन जाती है, ये सारा सब कुछ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अपना नेक्स्ट टॉपिक जो है वो नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। आई होप चीजें यहां तक क्लियर है, किसी प्रकार के कोई डाउट नहीं है। किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. एक इंपॉर्टेंट चीज और सुनते जाओ, क्या कि magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, हर चीज इसी तरह से वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में सिस्टमेटिकली अवेलेबल है। सारे वीडियो लेक्चर्स आप यूट्यूब चैनल पे, वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। सबसे मजेदार बात, ये video lectures free of cost available है। आपको क्या करना है, आपको निश्चिंत होकर घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताना है magnet brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम हमारे टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे जो है ऑन बीइंग इन डेप्थ। ठीक है, अब ऑन बीइंग इन डेप्थ क्या है, रैंडम सा टॉपिक है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अभी तो जो कहानी सुनी है हमने, तो हमने दो टॉपिक कंप्लीट किए, थुलासी की कहानी सुनी है, शेखर की कहानी सुनी है। तो कहते हैं ना, जैसे कहानी सुनने के बाद में आप क्या निकालते हो, मोरल ऑफ द स्टोरी, तो वो मोरल ऑफ द स्टोरी आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। ठीक है, मोरल ऑफ द स्टोरी के थ्रू आपको ये पता चलेगा कि जो स्मॉल फार्मर्स हैं, जो लैंडलेस फार्मर्स हैं, उन्हें किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं रूरल लाइवलीहुड, गांव में, ग्रामीण क्षेत्र में लोगों का जीवन कैसे चलता है। तो जब आप रूरल लाइवलीहुड को पढ़ते हो, गांव में कैसे जीवन चलता है उस चीज को पढ़ते हो, तब आपको ये जानने को मिलता है, समझ में आता है कि हाँ क्या-क्या समस्याएं हैं जो फेस करना पड़ती है किसानों को, खास करके छोटे किसान या फिर ऐसे किसान जिनके पास में जमीन नहीं है खुद की, दूसरों के खेतों में जिन्हें काम करना पड़ता है। तो आपको क्या करना है, देखो, तो relate the topic with previous stories. दोनों स्टोरीज देखिए आपने, थुलासी की और शेखर की। क्या समझ में आया था दोनों स्टोरी से कि हार्डशिप बहुत है, पैसे की तंगी होती है, खुद की जमीन नहीं होती है, खुद की जमीन अगर है भी तो उन्हें काम ज्यादा करना पड़ता है, वो किसी ना किसी तरह से चंगल में फंसे हुए हैं, किसके, बड़े किसान के या फिर ट्रेडर वगैरह के। जैसे आपने थुलासी के केस में क्या देखा था कि थुलासी ना चाहते हुए भी कम पैसे में रामालिंगम के जमीन पे काम करना पड़ता है उसे, क्यों? क्योंकि दूसरा ऑप्शन नहीं है। ठीक है, चालीस रुपए पर दिन के हिसाब से काम कर रही है वो। तो इस सेंस में क्या है कि जो छोटे किसान या फिर ऐसे किसान जिनके पास जमीन नहीं, उन्हें हार्डशिप बहुत ज्यादा फेस करना पड़ती है। शेखर की स्टोरी में भी हमने क्या देखा था कि शेखर को ट्रेडर के यहां काम, मतलब ट्रेडर से लोन लेना पड़ रहा है और बदले में ट्रेडर ने कहां फंसा दिया है उसे कि आपको आपकी फसल जो है मुझे ही बेचना पड़ेगी। ठीक है, ये कहानी देखी हमने। तो अब क्या होता है, तो वेरी ऑफन Farmers like Sekhar need to borrow money to purchase basic things like seeds, fertilizer and pesticide. तो हम क्या देखते हैं कि सेकर जैसे जो किसान होते हैं, तो इन किसानों को क्या करना पड़ता है, इन किसानों को ये सारे प्रोडक्ट्स खरीदने के लिए। अब ये प्रोडक्ट्स भी क्या है, ये इनपुट है। किसान है तो खेती करेगा, खेती करेगा तो उसे सीड्स लगेंगे ही लगेंगे, फर्टिलाइजर्स लगेंगे ही लगेंगे, पेस्टिसाइड्स लगेगी ही लगेगी। अब ऐसा तो नहीं कि ऊपर से गिर जाएगी, जैसे बारिश ऊपर से हो जाती तो ये पेस्टिसाइड वगैरह की भी बारिश हो जाएगी, नहीं होगी ना। तो इस सेंस में क्या है कि अब जब इन सारी चीजों की जरूरत लगेगी तो ये सारी चीजें कहां से आएगी उनके पास, सोचो जरा दो मिनट। ये सारी चीजें खरीदने के लिए उन्हें पैसा लगेगा। अब पैसा भी ऊपर से नहीं आएगा, पैसा कहां से आएगा, मनी। तो often they borrow this money from money lenders, ठीक है। तो इस कारण से उन्हें क्या करना पड़ता है कि पैसा मनी लेंडर से उधार लेना पड़ता है, बोरो करना पड़ता है, ट्रेडर्स से लोन के रूप में पैसा लेना पड़ता है, या फिर बड़े किसान जैसे रामालिंगम है तो अगर कुछ दिक्कत आती है तो फिर थुलासी किसके पास जाएगी, थुलासी रामालिंगम जैसे किसानों के पास जाएगी, उनसे पैसे लेंगी। अब आप बोलोगे सर एक डाउट आया हमारे मन में, क्या डाउट आया कि पैसे उधार लेना ही क्यों है, इनके पास खुद के पास पैसे नहीं होते क्या? तो देखो यही चीज तो हमने पिछली दो स्टोरीज में देखी क्या कि इन्हें बहुत हार्डशिप फेस करना पड़ती है, इनके पास सेविंग्स नहीं रहती है। अब जब पैसा बचता नहीं है तो क्या करना पड़ेगा, जरूरत लगेगी पैसे की तो आपको उधार लेना पड़ेगा। वही चीज ये करते हैं, जब ये पैसा उधार लेते हैं ना तो पैसा उधार लेने में दिक्कत क्या है कि ये फंस जाते हैं, एक तरह से डेप्ट ट्रैप में फंस जाते हैं। डेप्ट क्या होता है देखो, तो ऑन बीइंग इन डेप्ट, डेप्ट समझा देता हूं। डेप्ट मतलब कर्ज होता है, ठीक है। तो अब आपको ये समझ में आ गया ना कर्ज क्यों लेना पड़ता है। चलो कर्ज लिया, अब कर्ज लेने के बाद ये किस तरह से उस कर्ज में फंस जाते हैं उस चीज को समझो। तो chances of being getting into डेप्ट, ठीक है, कर्ज में फंसने के आ, क्या चांसेस है देखो। तो if the seeds are not of good quality और pests attack their crops, there can be a major crop failure. अब एक किसान ने बड़ी रिस्क ली, सबसे ज्यादा रिस्क कोई लेता है ना तो किसान लेता है। वो कैसे लेता है समझाऊं मैं आपको। आप बहुत अनसर्टिनिटी में काम करते हो, आपको नहीं पता है कि आपने जो बीज लगाया है वो बीज एक पौधा बनेगा नहीं बनेगा। चलो पौधा बन गया, पौधा बन गया तो उसे पानी मिलेगा नहीं मिलेगा नहीं पता है आपको, ठीक है। चलो पानी मिल भी गया, बड़ा हो गया, लेकिन ये गारंटी नहीं है कि वो बच जाएगा। कभी किसी पेस्ट ने हमला कर दिया तो अभी आपने रिसेंटली सुना होगा टिड्डी दल आ गया था, ठीक है। तो टिड्डी दल आ गया तो उसने क्या कर दिया, पूरी फसलों को खराब कर दी किसानों की। तो इस तरह से बहुत ज्यादा रिस्क रहती है। अब वो रिस्क भी कब है कि आप जो खेती कर रहे हो वो लोन लेके कर रहे हो, आप ये उम्मीद लगा के बैठे हो कि हाँ ये फसल जब बड़ी हो जाएगी, हार्वेस्ट हो जाएगी, इससे मैं चार पैसे कमाऊंगा और जो कर्ज लिया है वो कर्ज चुका दूंगा। लेकिन क्या होता है कि अगर मान लो किसी प्रकार का क्या होता है, सीड की क्वालिटी खराब है, पौधा उगा ही नहीं, या फिर पेस्ट ने अटैक कर दिया, ठीक है, हमला हो जाता है अगर पेस्ट के द्वारा, या फिर कह लो कि क्रॉप फेलियर हो गई किसी भी कारण से, ज्यादा बारिश बारिश हो गई या फिर बारिश हुई ना, तो क्या होगा, तो किसान तो एक तरह से घाटे में चले गया, ठीक है। तो there are chances of being getting into डेब्ट, ठीक है। तो कर्ज में दबने के पॉसिबिलिटीज हैं कि कर्ज में फंस जाए वो। फिर क्या है, the crops can also be ruined if monsoon does not bring enough rain. वही पानी वाला भी एक फैक्टर होता है कि अगर बारिश नहीं हुई सही तरह से तो क्या हो जाएगा, तो सारी चीजें खत्म हो जाएगी। बारिश नहीं हुई या फिर बहुत ज्यादा हो गई तो भी फसलें खराब हो जाएंगी। और ये सारी चीजें किसान को एक डेप्ट ट्रैप में डाल देती है। डेप्ट ट्रैप क्या होता है आप देखो मैं समझाता हूं। क्या हुआ, आपने लोन लिया, ठीक है, आप क्या उम्मीद लगा के बैठे थे कि आपके लोन से आप फसल उगाओगे और फिर जब पैसा आएगा तो उस पैसे से आप क्या कर दोगे, वापस जिससे लोन लिया था, जिससे कर्ज लिया था, उसे मनी लेंडर को पैसे लौटा दोगे। लेकिन फसल नहीं हो पाई है, क्रॉप फेलियर देखने को मिला आपको। तो अब क्या होगा, अब आपको अगले साल अगर फिर से खेती करना है तो उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए फिर से लोन लेना होगा। एक लोन पहले से था, एक कर्ज पहले से था, दूसरा कर्ज और ले लिया, तो अगर उस साल फसल हो भी जाती है तो आपका सारा पैसा आप कर्ज चुकाने में लुटा दोगे, ठीक है। फिर तीसरे साल मान लो फिर फसल खराब हो गई तो फिर चौथे साल क्या लेना पड़ेगा आपको, लोन लेना पड़ेगा। तो वो एक साइकिल बन जाता है और ये साइकिल जो है तो एक ट्रैप की तरह होता है, एक जाल की तरह होता है, जिसमें क्या होता है किसान फंस जाते हैं। तो I hope you got the idea what are the chances of being getting into debt. डेप्ट में फंसने के क्या क्या चांसेस हैं। और इसी कारण से हमें क्या देखना पड़ती है, देश में ये देखना पड़ती है कि जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं या फिर जो लैंडलेस फार्मर्स होते हैं तो उनके साथ क्या दिक्कत होती है। In recent years this has become a major cause of distress among farmers. तो इसी कारण से फार्मर्स परेशान है। इसी कारण से रूरल एरियाज में आप क्या देख रहे हो कि डेवलपमेंट नहीं है, क्योंकि पैसा नहीं है ना। पैसा है भी तो कहां जा रहा है, वो जो रिच फार्मर्स हैं वो उनका स्ट्रेटा बनते जा रहा है, लेकिन छोटे किसानों को बड़ी समस्याओं का आ, सामना करना पड़ता है, ठीक है। In some areas this has been also resulted in many farmers committing suicide. अब जब चारों तरफ से हताश होते हो आप, ठीक है, नेचर आपका साथ नहीं देता, तो इसी कारण से हमें यह देखना मिलता है कि देश में क्या हो रहा है, देश में सुसाइड के केसेस सामने निकल के आते हैं, ठीक है। हमारे जो किसान हैं वो सुसाइड करते हैं। क्यों वो सुसाइड जो कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि कोई और परेशानी, परेशानी सिंपल सी है कि वो फाइनेंशियली क्या हो जाते हैं, बहुत ज्यादा रुइन हो जाते हैं फाइनेंशियली, उनके पास कुछ बचता नहीं है और वो उल्टा डेप्ट ट्रैप में फंस जाते हैं। और ये कर्ज से छूटने का एकमात्र समाधान क्या रह जाता है फिर उनके पास, कि वो इस दुनिया से अपने आप को छुड़वा ले, और इसी कारण से सुसाइड होते हैं फार्मर्स में, ठीक है। तो I hope एक इंपॉर्टेंट चीज आप समझ पाए हो। कहानियों के बीच में हमने क्या करा, कहानियों के बीच में हमने ये सीखा कि किस तरह से समस्याएं उत्पन्न होती है, किस तरह से प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है, डेप्ट ट्रैप क्या होता है, कैसे किसान डेप्ट ट्रैप में फंस जाता है, वो सारी चीजें हमारी यहाँ पे क्लियर हो गई है। किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. I hope you enjoyed the topic, आपको चीजें समझ में आई है, कंसेप्ट्स को रिलेट कर पाए हो। अब क्या है इंपॉर्टेंट ये भी सुनते जाओ। Magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, हर चीज सिस्टमेटिकली अवेलेबल है इसी तरह के वीडियो लेक्चर्स के थ्रू। आपको क्या करना है, आपको निश्चिंत होकर घर बैठना है, ठीक है। वेबसाइट पर या यूट्यूब चैनल पर आप वीडियोस देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताना है Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अगले टॉपिक के साथ में। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है तो उसमें हम क्या पढ़ेंगे, हमने अभी तक छोटे किसानों के बारे में देखा, लेकिन हम देखेंगे कि रूरल एरियाज में बड़े किसान कैसे सर्वाइव करते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे रामालिंगम एंड खरुथम्मा के बारे में। अब रामालिंगम कौन है, खरुथम्मा कौन है, तो इनका नाम आप पहले भी कहानी में सुन चुके हो, ठीक है। तो मैंने आपको जब थुलासी की कहानी बताई थी तो मैंने बताया था थुलासी किसके यहाँ काम करती है, रामालिंगम के यहाँ काम करती है। अब आपको ध्यान आया कि रामालिंगम वो बड़ा किसान है जिसके पास बहुत ज्यादा जमीन है और वो लैंडलेस लेबर्स को अपने यहाँ काम पे रखता है। अब खरुथम्मा कौन है, तो मैंने ये भी बताया था कि खरुथम्मा कौन है, रामालिंगम की वाइफ है, जो क्या करती है, जो सुपरवाइज करती है कि लेबर्स सही तरह से काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो ये मैडम है, ठीक है, जो क्या करती है, सबको चेक करती है कि हाँ काम अच्छे से करना है आपको, क्लियर। तो रामालिंगम और खरुथम्मा की कहानी क्यों पढ़ रहे हैं अब हम, तो देखो हम क्या पढ़ रहे हैं, रूरल लाइवलीहुड के बारे में पढ़ रहे हैं। रूरल लाइवलीहुड में हमने अभी क्या देखा कि स्मॉल फार्मर्स जो हैं, जो लैंडलेस फार्मर्स हैं, उनका जीवन कैसे चलता है, ठीक है, how they use to earn their livelihood, वो अपना जीवन कैसे अर्न करते हैं, अपने जीवन में किस तरह से पैसा कमाते हैं, कैसे जीवन जीते हैं। वहीं पे अब गांव में कुछ बड़े किसान भी होते हैं, तो इस वीडियो में स्पेसिफिकली हम क्या देखेंगे, हम बड़े किसानों की कहानी देखेंगे कि बड़े किसान कैसे सर्वाइव करते हैं, वो लोग क्या करते हैं, उनका जीवन कैसे चलता है। ये सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं। आई होप आपको यहां तक की कहानी समझ में आई है कि अभी तक आपने एक सेक्शन देखा है, ये दूसरा सेक्शन देखो तो दे आर रिच फार्मर। इनकी अगर बात की जाए तो इन्हें रिच फार्मर की कैटेगरी में डालोगे आप, ठीक। लार्ज फार्मर है जिनके पास जमीन ज्यादा है, जमीन ज्यादा है, ज्यादा प्रोड्यूस करेंगे, ज्यादा प्रोड्यूस करेंगे, मार्केट में बेचेंगे, ज्यादा पैसा मिलेगा, बोलो हाँ। तो उस सेंस में क्या है, इनके पास में पैसा रहेगा, पैसा रहेगा तो हम इन्हें रिच फार्मर की कैटेगरी में डाल देते हैं। फिर क्या है, they have 20 acres of land, इस कारण से भी अमीर है, ज्यादा जमीन है इनके पास में। His family owns a rice mill. अब देखो खेती के अलावा दूसरा सोर्स ऑफ इनकम भी इनके पास क्या है, इनकी फैमिली की एक राइस मिल है जहां पे क्या करते हैं वो धान जो होता है ना, मतलब चावल जो रहता है, तो चावल को, चावल एक तरह से कूस में अंदर रहता है, तो उसको चावल को निकालते हैं बाहर, प्रोसेस करते हैं, कह लो ऐसे समझ लो। तो जो खेतों से आता है धान उसको क्या करते हैं, खाने लायक तैयार करते हैं, तो इनकी राइस मिल है, ठीक है। तो they his family owns a rice mill and a shop selling seeds, pesticides etcetera. तो अब क्या होता है कि इनकी फैमिली की एक तो राइस मिल हो गई, वहां से पैसा आता है। फिर आपको अगर ध्यान हो तो मैंने बताया था कलपट्टू विलेज में क्या है, कुछ पेस्टिसाइड्स फर्टिलाइजर्स वाली शॉप, शॉप है जहां पे क्या होता है सीड्स वगैरह भी बिकते हैं। तो वो दुकान कौन ऑन करता है, जिसके पास में पैसा होगा। तो रामालिंगम जो है, तो रामालिंगम की फैमिली के ही लोग क्या करते हैं, they own a shop selling seeds, ठीक है, एंड पेस्टिसाइड्स। तो पेस्टिसाइड्स बेचने का काम भी करते हैं और दुकान के द्वारा ये क्या बेचते हैं, बीज भी बेचते हैं। तो इस कारण से हम क्या कह रहे हैं, रिच फार्मर, इनके पास सोर्स ऑफ इनकम क्या है, मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम है। आया समझ में? आगे देखो क्या है। अब आप बोलोगे कि इनके पास पैसा कहां से आता है इतना, तो इनके पास पैसा कहां से आया? देखो क्योंकि ज्यादा जमीन है तो दिखती बात है कि इनकी इनकम क्या होगी, एक्स्ट्रा इनकम जनरेट होगी। उस एक्स्ट्रा इनकम से थ्रू क्या कर सकते हैं ये, और नई नई चीजें कर सकते हैं। हो सकता है कल को ये क्या कर दें, एक पेट्रोल पंप और लगा दें, क्योंकि उनके पास पैसा है। तो for the rice mill they use some of their own money, जो उन्होंने सेव किया था खेती करके, तो वहां से उन्होंने क्या किया, उस पैसे को और फिर उसी के साथ साथ में they borrowed from the government bank, government bank से पैसा उधार ले लिया। तो ये सारा पैसा इकट्ठा करके इन्होंने एक राइस मिल लगा दी, एक, एक तरह से कह सकते हैं कि उन्होंने क्या कर दिया, अपना एक बिजनेस चालू कर दिया, ठीक है, जिससे उन्हें और पैसा मिलेगा। तो अब क्या होता है, देखो ये गवर्नमेंट बैंक से लोन दे रहे तो इसका इन्हें फायदा है। ये फायदा स्मॉल फार्मर्स को नहीं था, थुलसिया जैसे लैंडलेस लेबर्स को नहीं था। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट ऐसा थोड़ी बोलेगा इनसे कि हम तो बहुत ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करेंगे। गवर्नमेंट ये थोड़ी बोलेगा रामालिंगम आपको हमारे यहाँ काम करना पड़ेगा, जैसे रामालिंगम ने थुलसिया से बोल दिया था पैसा तो दे दूंगा लेकिन मेरे यहाँ लेबर की तरह काम करना पड़ेगा चालीस रुपए पर डे के हिसाब से। तो यहां पे क्या है कि गवर्नमेंट बैंक से लोन लेने पे वैसे ही बहुत फायदा मिल जाता है किसको, बड़े किसान को, रामालिंगम जैसे किसानों को। वही चीज आप छोटे किसान की अगर बात करोगे तो उन्हें ये एडवांटेज नहीं रहता है। क्यों नहीं रहता है? क्योंकि छोटे किसान क्या कर रहे हैं, वो किसी मनी लेंडर से या फिर रामालिंगम जैसे किसान से लोन लेते हैं, और वो क्या है कि जो लोन की कंडीशंस रहती है, इंटरेस्ट ज्यादा रहता है, या फिर उनको अपने यहाँ काम करने पे मजबूर करवा देते हैं, या फिर जैसे आपने शेखर की कहानी में क्या देखा था कि जो फसलें हैं तो फसल शेखर को क्या करना पड़ेगी, आ, उसी ट्रेडर को बेचना पड़ेगी, कम कीमत में बेचना पड़ेगी। तो यहां पे क्या होता है, यहां पे डिफरेंस आ जाता है, अमीर और अमीर होते चले जाता है, गरीब और गरीब होते चले जाता है, ठीक है। फिर क्या है, they they buy paddy from within the village and from surrounding villages. अब क्या होता है, क्योंकि रामालिंगम का खुद का खेत है, उसके अलावा क्या आजू बाजू के गांव में भी पैडी कल्टीवेशन हो रहा है, राइस कल्टीवेशन कर रहे हैं वो लोग। तो रामालिंगम क्या करता है कि आजू बाजू से अपने खुद के खेत से बहुत सारी पैडी इकट्ठी कर लेता है, और जो उसने राइस मिल लगाई है ना, तो फिर क्या होता है, the rice that is produced in the mill is sold to the traders in nearby town. तो वो पैडी से क्या करता है, राइस बनाता है, मतलब एक तरह से, ठीक है, जो आ, पैडी खेतों से निकल के आई है उसको खाने लायक चावल बना देता है वो। ऐसा नहीं कि कुकर में चावल बन रहा है, मतलब जो आप पैकेट में लेके आते हो ना वो वाला, तो खाने लायक उस पैडी से राइस बनाता है, और वो राइस फिर क्या करता है, ट्रेडर को बेचेगा। और ऐसा भी नहीं कि कम दाम में, जो अच्छी कीमत मिलेगी उसे, उस दाम में क्या करने वाला है रामालिंगम, फिर आ, फसल को बेचेगा अपनी, और रामालिंगम के पास में पैसा और ज्यादा आएगा, ठीक है। तो इस सेंस में ये हो गया। फिर फिर this gives them a substantial income, और ये सारी चीजें जब होती है तो उनको एक अच्छी सब्सटैंशियल इनकम मिल जाती है, जिसके थ्रू क्या है, जिसके थ्रू वो और नए बिजनेस खोल सकता है और पैसे से पैसा बना सकता है वो, ठीक है। जैसे और अब ये देखो, ये इनइक्वालिटी बताती है, मैंने आपको चैप्टर के स्टार्टिंग में समझाया था ना, हम ये देखेंगे कि रूरल लाइवलीहुड में जो अमीर है जो गरीब है उनके बीच में क्या इक्वालिटी है या नहीं है। तो हमें क्या देखने को मिलता है कि इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है। वो जो इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है तो उन इनइक्वालिटीज को हमने समझा यहाँ पे कि जी हाँ, बड़े किसान और छोटे किसान में किस तरह से फर्क आ जाता है, क्यों बड़ा किसान और अमीर होते जाता है, हम उसे रिच फार्मर कह रहे हैं, क्यों छोटा किसान एक पुअर फार्मर की कैटेगरी में आता है जो डेब्ट ट्रैप में फंस रहा है, जिसे अल्टीमेटली सुसाइड करना पड़ रहा है, ठीक है। तो अब ये कहानी देखो बहुत कुछ बता जाती है आगे समझ में। In this case we can say there are less chance of getting into the debt, debt trap में फंसने के चांस है ही नहीं। रामालिंगम के ऊपर कर्ज कहां से आएगा बताओ, वो तो लोगों को कर्ज दे रहा है, उसके पास कितने सारे दूसरे सोर्स ऑफ इनकम है। लेकिन दूसरे जो किसान है, छोटे किसान है, ठीक है, शेखर की तरह, ठीक है, थुलसिया की तरह, तो इन लोगों को क्या है, इन लोगों के चांसेस हैं कि वो डेब्ट ट्रैप में फंस जाए।
और यहाँ पे एक डिस्पैरिटी देखो इस चीज से भी देखने को मिलेगी। तो trans, transplanted paddy growing in the few of Ramalingam's 20 acres a result of hard labour performed by agricultural worker like Thulasiya, ठीक है, थुलसी। तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा आपको कि काम किसने किया है, रामालिंगम के खेत की फोटो एक, वहां पे पैडी ग्रो हो रही है। अब रामालिंगम क्या कर रहा है, बैठे बैठे देख रहा है बस ये ग्रो हो जाएगी, हार्वेस्ट करूंगा और बेचूंगा, राइस मिल में ले जाऊंगा, इसको अच्छी कीमत में बेचूंगा। लेकिन पूरी मेहनत किसकी थी, तुलसी की। तुलसी की पूरी मेहनत थी। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में आपको इनइक्वालिटी यहां से देखने में समझ आती है कि हार्ड वर्क जो कौन कर रहा है, इंडिविजुअल कर रहा है, जो वर्कर्स कर रहे हैं, लेकिन उसका पूरा फायदा कौन ले जा रहा है, ओनर ले जा रहा है। बस इस कारण से क्योंकि उसके पास रिसोर्सेज थे, उसने मैनेज कर लिए चीजों को, ठीक है। तो ये हमारा जो टॉपिक था रामालिंगम एंड करुथम्मा, तो इन दोनों के एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझ में आया कि रिच फार्मर्स जो होते हैं उनका लाइवलीहुड कैसे चलता है, ठीक है, उनका जीवन कैसे चलता है, ये मैंने आपको बताया। तो हमारी जो स्टोरीज वाला पार्ट था वो कंप्लीट होता है। अब हम कुछ और इंसाइट्स देखेंगे, मतलब कहानियां और भी आएगी आगे, तो अब आप और इंसाइट्स देखेंगे। अब हम देखेंगे कि जो एग्रीकल्चरल लेबर्स होते हैं इनके जीवन में और क्या क्या समस्याएं होती है, सारा सब कुछ आप नेक्स्ट वीडियो में जानने को मिलेगा आपको, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। क्लियर है? किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Next video में मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ में। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है, इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है कि magnet brains पे क्लास फोर्थ से ट्वेल्थ तक आप इसी तरह से अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। सिर्फ एसएसटी नहीं, बाकी सारे सब्जेक्ट्स का सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। क्या करना है, कुछ नहीं करना है, घर बैठना है, ठीक है। मोबाइल, लैपटॉप, टैबलेट जिसमें आपको देखना सूटेबल लगे उसमें अपना सिलेबस कंप्लीट करो, वीडियो लेक्चर्स देखो, सारे video lectures free of cost available हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे terrace farming in Nagaland. Nagaland में टेरेस फार्मिंग की जाती है, ये पढ़ने वाले हैं। आपके मन में बहुत सारे सवाल आए होंगे, टेरेस फार्मिंग क्या होता है समझाऊंगा मैं। फिर आप बोलोगे कि तमिलनाडु से नागालैंड कैसे पहुंच गए, नागालैंड है कहां? तो जितने भी सवाल है ना, सारे सवाल हम यहाँ पे खत्म कर देंगे, पूरे वीडियो में अच्छे से समझेंगे। और ये टॉपिक क्यों पढ़ना जरूरी है वो मैं समझाता हूं। देखो, और यही क्या है, ये खूबसूरती है social science as a subject की। क्या क्या आप ये टेरेस फार्मिंग देखो Civics में पढ़ रहे हो आप, यही चीज आप सेवंथ में क्या करोगे, ज्योग्राफी में भी पढ़ोगे। ज्योग्राफी का कंसेप्ट है, लेकिन हम उसे Civics में क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि आप क्या पढ़ रहे हो, rural livelihood. Rural livelihood में आप ये देख रहे हो कि गांव में लोग कैसे जीते हैं, गांव में लोग खेती करते हैं, तो खेती करने का एक जो तरीका है वो है टेरेस फार्मिंग। तो अब वो टेरेस फार्मिंग को हम यहाँ पे लोगों की लाइफ से जोड़ के देखेंगे, लोगों की लाइफ के साथ में रिलेट करके पढ़ेंगे। मैं आपको ये भी समझाऊंगा टेरेस फार्मिंग क्या है, ज्योग्राफी का कंसेप्ट भी बताऊंगा। मौका मिला तो आप कहीं ना कहीं हिस्ट्री में भी टेरेस फार्मिंग के बारे में पढ़ोगे।
इंटर रिलेट करके पढ़ने का जो मजा है ना, वाह भाई वाह वाला है, ठीक है। और यही सबसे अच्छी चीज है कि आपको एक इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच रखना होगी हमेशा पढ़ते समय। न्यू एजुकेशन पॉलिसी क्या बताती है? यही चीज बताती है ना कि हम इंटर रिलेट करके पढ़ें चीजों को। इंटर रिलेट करके नहीं पढ़ोगे तो आपका पढ़ना किसी मतलब का नहीं रहेगा। वही फोकस मैं बहुत पहले से करता था, गवर्नमेंट ने भी सुन लिया, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या है, तो व्हाट इज टेरेस फार्मिंग, सबसे पहला सवाल। तो अभी तक जितने भी बच्चे ये सोच रहे हैं कि कहीं छत वत पे जाके खेती करते होंगे, टेरेस पे जाके खेती करते होंगे, तो नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन फिर भी इसे टेरेस फार्मिंग क्यों कह रहे हैं? क्योंकि आप देखोगे तो छत जैसी स्ट्रक्चर बनाई जाती है, ये है टेरेस फार्मिंग। मतलब आप देखो क्या है कि ये इसके लिए छत हो गया, यहां कोई खड़ा तो ये ऊंचा हो गया ना, फिर यहां कोई खड़ा है तो उसके लिए ये ऊंचा हो गया। तो ऐसे आप क्या करते हो, स्टेप्स बना देते हो, टेरेस बना देते हो ये, ठीक है। छोटे छोटे आप क्या करते हो, ही जो हिल्स हैं तो उन्हें कार्व आउट करके इस तरह से छत बना देते हो और फिर यहां पे खेती करते हो। अब आप अब आप बोलोगे यहां पे क्यों खेती करना है, तो आप जैसे देखोगे जो माउंटेनियस एरियाज रहते हैं जहां पे क्या रहता है, पहाड़ रहता है बहुत ज्यादा, तो पहाड़ों पे क्या है, अगर ऐसा टेरेस ना बनाया रहता तो ऐसी पूरी प्लेन जमीन होती। अब आप यहाँ पे अगर यहाँ फसल लगाते हैं आप, ठीक है, पानी पूरा नीचे बह के चले जाता है, फसल के पौधे भी बह के चले जाते, सारी चीजें होती। तो अब पहाड़ पे खेती कैसे की जाए, तो जमीनों को ऐसे काट दिया जाता है इस तरह से, ठीक है, स्टेप्स बना दी जाती है। अब खेती कहां की जाएगी, इस पे, इस पे खेती की जाएगी तो यहां पानी स्टोर बहुत आसानी से हो सकता है, पानी होल्ड बहुत आसानी से किया जा सकता है, आराम से पानी रुक सकता है, खेती अच्छे से की जा सकती है। ये होती है टेरेस फार्मिंग। खास करके जो हिली एरियाज रहते हैं वहां पे टेरेस फार्मिंग परफॉर्म की जाती है। अब नागालैंड कहाँ है? नागालैंड हिली एरियाज में ही आता है, इस कारण से वहां पे टेरेस फार्मिंग की जाती है। ये देखो यहाँ है नागालैंड, ठीक है। ये हमारा क्या है, ये हमारा पूरा देश है, प्यारा देश। यहाँ पे आप देखोगे तो नॉर्थ ईस्ट बॉर्डर जो है हमारी, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट बॉर्डर जो म्यांमार के साथ टच होती है, यहाँ पे आता है नागालैंड, ध्यान रहेगा ना। देखो ये रहा नागालैंड, यहाँ रहा नागालैंड, तो ये ध्यान रखना आपको नागालैंड। चलो तो टेरेस फार्मिंग को समझ लेते हैं पहले हम। तो ये है टेरेस फार्मिंग। देखो, the land on a hill slope is made into flat plots and carved out in steps, ठीक है। तो जो हिल है, हिल पे जो स्लोप है, तो उस हिल स्लोप पे आप क्या कर रहे हो, लैंड को आप ऐसे स्टेप्स में कार्व आउट कर देते हो इस तरह से। Lands are carved out into steps, steps बना दिए। अब क्या ये जो स्टेप्स बना दिए तो ये प्लेटफॉर्म मिल गया आपको, ठीक है, ये पूरा प्लेटफॉर्म है। पहले क्या इधर प्लेटफॉर्म नहीं है तो आप यहां खड़े भी नहीं हो सकते हो, पानी जोर से आएगा तो आपको बहा के ले जाएगा नीचे। लेकिन यहां पे अब आप क्या है, खुद भी खड़े हो सकते हो, फसल भी लगा सकते हो अपनी, क्योंकि आपने स्टेप्स फ्लैट एरिया बना लिया है, ठीक है। तो the side of each plot are raised in order to retain water. अब क्या होता है कि यहां पे ऐसे बंड बना दिए जाते हैं। बंड मैंने आपको बताया था ना कि बाउंड्री टाइप से, तो ये क्या होता है, साइड्स को थोड़ा सा हल्का सा रेज कर देते हैं ताकि पानी बह के नीचे ना जाए, पानी स्टोर कर सके वो उस फ्लैट पे। जैसे ये है तो अगर इधर से हल्का सा ऐसा आप क्या कर दोगे, रेज कर दोगे साइड को तो यहाँ पानी भरा रहेगा ना, बह के आगे नहीं जाएगा। तो the sides of each plot are raised in order to retain water. Water retain करने के लिए साइड्स को उठा दिया जाता है हल्का सा। फिर क्या है, this allows water to stand in field, ठीक है, which is best for rice cultivation. अब राइस कल्टीवेशन में एक चीज मैंने आपको पिछले वीडियो में बताई थी क्या, कि राइस एक ऐसी क्रॉप है जो बहुत ज्यादा पानी मांगती है, पानी बहुत ज्यादा मांगती है, ठीक है। तो अब क्या है कि पानी लगेगा, और अब जब आप क्या करते हो तो पानी को होल्ड कर देते हो एक जगह पे, इस तरह से स्टेप्स बना के, टेरेस बना के, तो आप वहां पे राइस बहुत अच्छी तरह से कल्टीवेट कर सकते हो। राइस कल्टीवेशन के लिए बेस्ट है ये, ठीक है। तो this allows water to stand in field which is best for rice cultivation, which is good for rice, rice cultivation. ये हो गई टेरेस फार्मिंग। आगे ना समझ में कितनी सिंपल चीज थी टेरेस फार्मिंग क्या होता है। अब आप जीवन भर इसे ध्यान रखेंगे, क्योंकि आज पढ़ रहे हो आखिरी बार पढ़ो, सिक्स्थ में पढ़ लिया ना, अब जीवन भर आपको टेरेस फार्मिंग क्लियर रहना चाहिए, ठीक है। तो ये टेरेस फार्मिंग हो गई है। अब क्या होता है, तो टेरेस फार्मिंग के एडवांटेज भी बता दिए, पानी होल्ड कर सकते हो, राइस वाइस अच्छे से कल्टीवेट कर सकते हो। टेरेस फार्मिंग इन नागालैंड है हमारा टॉपिक। नागालैंड कहाँ है बता दिया। तो नागालैंड में क्या है, एक जगह है चिजामी, ठीक है, चिजामी। तो चिजामी यहाँ पे स्पेलिंग गड़बड़ हो गई, ठीक है, ध्यान रखना। तो चिजामी है C H I Z A M I, Chizami जो है, तो चिजामी कहां पे, Chizami is in Phek district in Nagaland. अब फेक डिस्ट्रिक्ट कहां है, चिजामी कहां है, ये भी समझा देता हूं मैं आपको। देखो तो ये जो पूरा नागालैंड है हमारा, ठीक है, पूरे देश में एक स्टेट है नागालैंड, ठीक है, यहाँ पे नागालैंड, और क्लियरिटी देख लो तो ये ग्रीन कलर जो दिख रहा है ये नागालैंड है। नागालैंड में क्या है, तो ये नागालैंड आ गया हमारे पास, बड़ा नागालैंड, ठीक है। अब नागालैंड के जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो उन डिस्ट्रिक्ट्स में एक डिस्ट्रिक्ट है फेक डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, P H E K. Phek district में एक गांव है, क्या नाम है उस, ये पूरा फेक डिस्ट्रिक्ट है आपके पास, फेक डिस्ट्रिक्ट का जो गांव है चिजामी, ठीक है। तो ऐसे देख लो, ये कंट्री कंट्री का, ये नागालैंड, नागालैंड का, और आपने डिस्ट्रिक्ट खोला फेक डिस्ट्रिक्ट, तो फेक डिस्ट्रिक्ट में भी कहां पे चिजामी, ये चिजामी आपका गांव हो गया। अब यहां का हम पढ़ रहे हैं कि यहां पे जैसे जो टेरेस फार्मिंग, ऐसा नहीं कि सिर्फ यहीं पे की जाती है, अलग अलग जगह कंट्री में, तमिलनाडु में भी की जाती है, जहां जहां हिल्स है वहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा, टेरेस फार्मिंग देखने को मिल जाएगी। हिल्स पे टेरेस फार्मिंग आपको देखने को बहुत आसानी से मिल जाएगी। आपको क्या ध्यान रखना है, आपको इस स्टोरी में बता रहे हैं कि चिजामी जो जगह है वहां पे भी परफॉर्म की जाती है, ठीक है। तो the people of village belong to, ठीक है, चाकजेंग, चाकजेंग कम्युनिटी, ठीक है। चाक, चाकजेंग कम्युनिटी क्या है, तो एक ट्राइबल कम्युनिटी है। अब नागालैंड एक ऐसा स्टेट है जहां पे बहुत सारे ट्राइब्स रहते हैं, ट्राइब्स रहते हैं, तो वहां की एक ट्राइबल कम्युनिटी है चाकजेंग, ठीक है। तो चाकजेंग लोग क्या करते हैं, ये, ये community, Chakhesang community, tribal community, ये लोग परफॉर्म करते हैं टेरेस फार्मिंग, ठीक। The people of Chizami have their own individual fields but they also work collectively in each other's field. तो अब क्या है, देखो बहुत ज्यादा डेवलप्ड एरिया नहीं है, ट्राइब्स हैं, आराम से अपना जीवन राजी खुशी जीते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, सबके अपने अपने खेत होते हैं, लेकिन सब एक साथ मिलके काम करते हैं, सब एक दूसरे की मदद कर देते हैं। फिर क्या करते हैं, खेती करते हैं। Each crow, each group eats together once their work for the day is over. अब जब सब एक साथ काम करते हैं, एक फसल उगाते हैं, जब उनका काम खत्म हो जाता है तो सारे लोग बैठ के एक साथ खाते हैं, ठीक है, एक साथ खाते हैं। उसके बाद क्या होता है, this goes on for several days until the work is complete. और जब तक खेतों में काम चलता रहता है तो खेतों में काम करेंगे, साथ में बैठ के खाएंगे पिएंगे, अपने अपने घर जाएंगे, सोएंगे, अगले दिन फिर आएंगे, तो ये काम चलता रहता है उनका, ठीक है। जब तक काम नहीं होता तब तक इस तरह से वो अपने दिनचर्या को चलाते रहते हैं। तो अब आपको क्या जानने को मिला, देखो यहाँ पे, ठीक है, ये जो स्टोरी सुनाई पूरी सी, मजा आया आपको स्टोरी में। तो स्टोरी से आपको जानने को क्या मिला, आपको जानने को मिला चिजामी कहाँ है, नागालैंड का है, हमारे देश का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, पॉलिटिक्स पढ़ लिया आपने, मतलब पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में पॉलिटी पढ़ लिया आपने, कंट्री को समझा थोड़ा सा। फिर आपने ज्योग्राफी भी पढ़ ली इसी टॉपिक में, आपको टेरेस फार्मिंग मैंने समझाया। टेरेस फार्मिंग के साथ साथ में हमने देख लिया कि जो रूरल लाइवलीहुड, जो रूरल एरिया में, ठीक है, चाकजेंग कम्युनिटी के लोग रहते हैं चिजामी में, वो किस तरह से अपना जीवन जीते हैं टेरेस फार्मिंग के थ्रू, वो क्या करते हैं, ये मैंने आपको सारा सब कुछ समझा दिया है इस वीडियो में। I hope चीजें समझ में आई है, किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। डाउट अगर है भी तो क्या करना है, feel free to ask in comment section. Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ इसी तरह से सिस्टमेटिक वे में अवेलेबल है। आपको क्या करना है, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, ठीक है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी magnet brains के बारे में बताना है। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे हम। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे agricultural labours and farmers in India. दो शब्द हैं, agricultural labours and farmers in India. Farmers को आप दो कैटेगरी में फिर क्लासिफाई कर सकते हो, कुछ रिच फार्मर होते हैं, कुछ पुअर फार्मर होते हैं, ठीक है, कुछ स्मॉल फार्मर होते हैं, कुछ लार्ज फार्मर होते हैं, ऐसे भी कह सकते हो। अब देखिए क्या समझना है आपको यहाँ पे, ये जो वीडियो है इसमें आपको बेसिकली एनालाइज करना है। अभी तक जितनी भी कहानी सुनी हमने, शेखर की कहानी देखी, ठीक है, हमने थुलासी की कहानी देखी, रामालिंगम की कहानी देखी, तो इन सब की कहानी जो आपने देखी, कहानी जो आपने सुनी, ठीक है, जिसको आपने फील किया, उस कहानी से आप एनालाइज क्या, मतलब एनालिसिस क्या निकालोगे, क्या एनालाइज कर सकते हो उस कहानी से, सोचो जरा दो मिनट के लिए। तो जो कलपट्टू विलेज की आपने पूरी कहानियां पढ़ी, उससे आप क्या एनालाइज करोगे, क्या एनालिसिस निकालोगे, ठीक है। तो यहां पे हम क्या देखते हैं, यहां पे कुछ ऑब्जर्वेशंस है हमारे पास में। इन ऑब्जर्वेशंस के थ्रू हमें समझ में आएगा कि ये जो टॉपिक है agricultural labourers and farmers in India, तो एग्रीकल्चरल लेबरर्स की क्या पोजीशन है, फार्मर्स की क्या पोजीशन है। अब अब आप ये देखोगे कि थुलासी और शेखर के केस में हमने देखा कि उनको सफर करना पड़ता है, पैसे की तंगी रहती, सारी समस्याएं। रिच फार्मर्स जो रहते हैं तो उनके मजे रहते हैं रिलेटिवली, वो क्या है, बेटर ऑफ पोजीशन में रहते हैं। तो वही देखना है आपको क्या, तो in India nearly two out of every five rural families, मतलब हर पा, पांच रूरल फैमिलीज में, हर पांच ग्रामीण परिवारों में से दो परिवार जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो एग्रीकल्चरल लेबरर्स होते हैं, वो फैमिलीज एग्रीकल्चरल लेबरर्स होती है, मतलब उनके पास अपना खुद का जमीन नहीं होती, अपनी खुद का खेत नहीं होता है, वो दूसरों के खेतों में काम करते हैं, ठीक है। तो in India nearly two out of every five rural families are agricultural labourer families, ठीक है। Landless farmers work on other field to earn living, to earn a living, ठीक है, work on other field to earn a living. इसका मतलब क्या है कि अब जब इनके पास में खुद की जमीन नहीं है, एग्रीकल्चरल लेबरर है ये, तो ये क्या करेंगे, ये लैंडलेस फार्मर्स दूसरों के खेतों में काम करेंगे ताकि वो क्या कर सके, अपनी लिविंग को अर्न कर सके, मतलब अपने जीवन जीने के लिए जो पैसे की जरूरत होती है, ठीक है। अब देखो पैसे की जरूरत क्यों होती है, क्योंकि आप देखोगे यहाँ पे खाना और उनकी जो दूसरी जरूरतें हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो दूसरी जरूरतें होंगी ही नहीं, उनकी दूसरी जरूरतें होंगी। अब वो दूसरी जरूरतों को पूरा करने के लिए उन्हें काम तो करना पड़ेगा ना। तो उस सेंस में क्या है कि landless farmers work on others field to earn a living. अब अगर बात करते हैं क्या, तो ये तो हमने तुलस, जैसे तुलसी की जो केस पढ़ा था, ठीक है, इसकी जो कहानी पढ़ी थी उससे हमें समझ में आया था, इस लैंडलेस फार्मर की कहानी से समझ में आया था। आगे अगर देखें तो in the case of small farmers like Shekhar, ठीक है, their land is barely enough to meet their needs. अब जो फार्मर्स की बात करते हैं तो एग्रीकल्चरल लेबरर्स समझ में आ गया हमें क्या सिचुएशन है उनकी, ठीक। अब ये जो फार्मर्स की बात करते हैं, ये सारी चीजें ऐसी जो मैंने आपको टॉपिक्स में बता चुका हूं आगे, लेकिन अब क्योंकि स्पेसिफिक टॉपिक था तो हम डिस्कस कर रहे हैं उसे, एक बार फिर से समझ लो क्या कि अब फार्मर्स की बात करते हैं तो फार्मर्स में भी अलग अलग तरह के फार्मर हैं। जैसे हमने शेखर की कहानी देखी, रामालिंगम की, दोनों में डिफरेंस है। तो शेखर की तरह जो फार्मर होते हैं, ठीक है, जो स्मॉल फार्मर होते हैं, तो in the case of small farmers like Shekhar, their land is barely enough to meet their needs. उनके पास जितनी जमीन होती है ना वो सफिशिएंट नहीं है, ठीक है, उतनी जमीन में सिर्फ अपनी जरूरतों को ही पूरा कर पाते हैं। तो यहां पे बताया गया है शेखर के केस में हमने क्या देखा कि उनके पास जो जमीन है वो सिर्फ अपनी जरूरतें ही पूरी कर पा रहे हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, ये एक इंपॉर्टेंट बात है जानने वाली। जब आप बात करते हो एग्रीकल्चरल लेबरर्स की और फार्मर्स की, तो फार्मर्स में भी सारे फार्मर्स, चलो लेबरर्स का तो समझ में आ रहा है कि यार उनके पास अपनी जमीन नहीं है, लेकिन जो शेखर जैसे किसान है जिनके पास अपनी खुद की जमीन है भी, लेकिन इतनी जमीन नहीं है कि वो अपनी सारी जरूरतों को पूरा कर पाए। तो इसीलिए उन्होंने क्या देखा था हमने कि शेखर राइस मिल में जाके काम करता है रामालिंगम की। शेखर क्या करता है, एक एक्स्ट्रा इनकम के लिए गाय को अपने पास रखता है ताकि वो उसका दूध बेच के क्या कर सके, दो पैसे ज्यादा कमा सके, ठीक है, ये हो गया। अब अगर हम बात करते हैं तो in India 80% of farmers belongs to this group. Shekhar वाली जो केस है ना, शेखर वाली जो कैटेगरी है स्मॉल फार्मर्स की, तो इंडिया में 80% फार्मर्स इस ही कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, ठीक है। 80% फार्मर्स जो है शेखर वाली कैटेगरी को बिलोंग करते हैं। Only 20% of India farmer are like Ramalingam. Ramalingam की तरह जो बड़े किसान हैं जिनके पास ज्यादा पैसा है, तो 20% फार्मर्स आर लाइक रामालिंगम। अब देखो यहां पे क्या है, ये 80-20 का रेशियो है ना, ये आपकी लाइफ में कितना ज्यादा आ, मतलब आप रिलेटेबल पाओगे। क्या होता है कि आप देखोगे वर्ल्ड की जो 80% वेल्थ है, वर्ल्ड में जितना भी पैसा है ना, 80% पैसा 20% लोगों के पास है और 20% पैसा जो है वो बाकी जो जनता बची हुई 80% है उसके पास है। 80-20 का रेशियो हर चीज में चलता है। आपके मोबाइल में आपके जो 80% कॉन्टैक्ट है ना, उन कॉन्टैक्ट से आप 20% बात करते हो बस, और बाकी जो 20% कॉन्टैक्ट है तो उनसे आपके 80% कॉल लगते हैं, बात होती है। आपके जो कपड़े हैं तो 80% कपड़े ऐसे होंगे जो, जो आप 20% टाइम पहनते हो, बाकी 20% कपड़े ऐसे हैं जो आप 80% टाइम लोअर टी शर्ट जो आपकी वो पहन के घूमते रहते हो। तो ये 80-20 का रेशियो तो वर्ल्ड वाइड सिग्निफिकेंट है, ठीक है। वही चीज यहां पे भी आती है कि किसानों की जब बात होती है, आप small farmer versus large farmer की जब बात करते हो तो 80% of the farmers are small farmers like Shekhar, ठीक है, जो सिर्फ क्या कर रहे हैं, सर्वाइव ही कर रहे हैं। सिर्फ 20% फार्मर ऐसे हैं जो वेल ऑफ कंडीशन में, जिनके पास में क्या है, पैसा है, जिनके पास में जमीन ज्यादा है, ठीक है। तो ये मैंने आपको समझाया। अब देखो क्या, ये तो हमने क्या देख लिया, एग्रीकल्चरल लेबरर्स और फार्मर्स की कंडीशन देख ली इंडिया में क्या है, ठीक है। कहानियां जो पढ़ी उससे हमने सीखा समझा बहुत कुछ है। तो अब खेती के अलावा भी क्या होता है, जो फार्मर्स हैं, जो एग्रीकल्चरल लेबर्स हैं, तो वो सिर्फ खेती पे इसीलिए डिपेंडेंट नहीं है। अब उन्हें दो पैसे ज्यादा कमाना है सर्वाइवल के लिए, तो वो क्या करते हैं, तो apart from farming many people in rural areas depend upon collection from the forest, animal husbandry, dairy produce, fishing etcetera, ठीक है। तो क्या होता है कि आप देखते हो कि खेती के अलावा भी अब दो पैसे ज्यादा कमाना, तो शेखर के केस में हमने देखा तो उसने गाय पाल के रखी थी। तो वैसे ही क्या होता है कि दूसरी एक्टिविटीज भी होती है, जैसे collection of forest products. Forest products में आप जैसे आप देखते हो ट्राइब्स जो होते हैं, तो ट्राइब्स क्या करते हैं, कुछ कुछ फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स खरीदते हैं, मार्केट में बेच देते हैं। फिर अगर आप देखोगे तो एनिमल हस्बेंड्री, जानवरों को पाला जाता है। एनिमल हस्बेंड्री में आप दूध के लिए डेयरी फार्मिंग कर सकते हो। दूसरी चीज क्या है, मीट वगैरह के लिए आप जैसे देखते हैं तो लोग क्या करते हैं, पोल्ट्री फार्मिंग वगैरह चलाते हैं, अंडे वगैरह बेचते हैं। तो इस तरह से क्या होता है, ये सारी चीजें भी की जाती है ताकि क्या हो कि एक्स्ट्रा इनकम आ सके, सिर्फ खेती पे आप डिपेंडेंट नहीं हो सकते। और मैंने आपको ये भी बताया था कि खेती में रिस्क कितनी ज्यादा होती है, chances of getting into debt trap is more in farming. क्यों? कब फसल खराब हो जाए, कब बारिश ज्यादा हो जाए, कब आ, किसी प्रकार के कोई कीड़े पेस्ट वगैरह हमले कर दें, तो कोई गारंटी नहीं ना उस चीज की। तो लोग क्या करते हैं, extra source of income search करते हैं, ठीक है। तो वो ये यहां से निकल के आती है, फाइन। और उसी के अलावा जैसे अगर आप देखोगे तो हमने क्या देखा था कलपट्टू विलेज में, तो similarly selling of milk to the village cooperative society और taking milk to the nearby town. तो ये क्या हो जाएगा, ये आप एनिमल हस्बेंड्री के बाद जो डेयरी फार्मिंग पढ़ते हो, तो डेयरी फार्मिंग में आप यही करते हो कि दूध जो है, तो ये एक पता है। और व्हाइट रेवोल्यूशन के बारे में बच्चों आप पढ़ोगे आगे और बड़ी क्लासेस में, हमारे देश में एक व्हाइट रेवोल्यूशन हुआ है। व्हाइट रेवोल्यूशन किस चीज के लिए पता है कि आप मिल्क का प्रोडक्शन बढ़ा सको, मिल्क से रिलेटेड प्रोडक्ट्स का प्रोडक्शन बढ़ा सको, क्योंकि वो भी एक मेजर सोर्स ऑफ इनकम हो जाता है फार्मर्स के लिए। फार्मर्स क्या करते हैं, जब आ, आ, खेती के अलावा इस तरह से कह सकते हैं मिल्चिंग एनिमल्स जो होते हैं, काउ बफेलो, इनको पालते हैं ना, तो उससे उन्हें एक एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम आना स्टार्ट होता है। आया समझ में? तो maybe the main source of livelihood for some families. तो कुछ फैमिलीज के लिए यहां से भी क्या है, लाइवलीहुड निकल के आ जाए। रूरल लाइवलीहुड की बात करें तो रूरल एरियाज में यहां से भी चार पैसा कमा सकते हैं लोग, ठीक है। अब क्या होता है, in the in the coastal areas we find fishing villages. Coastal areas में हमें क्या देखने को मिलता है, फिशिंग विलेजेस देखने को मिलते हैं। फिशिंग विलेजेस क्या होता है, मतलब कुछ लोग गांव में रह रहे हैं लेकिन वो खेती नहीं कर रहे हैं, वो दूसरा काम कर रहे हैं। रूरल एरियाज में सोर्स ऑफ लाइवलीहुड लोगों के लिए क्या होती है? फिशिंग भी हो सकती है। अब आप बोलोगे ऐसे कैसे हो सकता है, तो आपको कहानी से बहुत अच्छी तरह से समझ में आएगा। जी हाँ, नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, एक और कहानी देखेंगे, एक और इंटरेस्टिंग कहानी जिससे हमें पता चलेगा कि उस कहानी के थ्रू हमें समझ में आएगा कैसे रूरल एरियाज में लाइवलीहुड के लिए लोग मछली भी पकड़ते हैं, मछली मत्स्य पालन जो होता है, मछली पालते भी हैं, सारी चीजें करते हैं और अपना जीवन चलाते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम एक और कहानी पढ़ेंगे इंटरेस्टिंग। आई होप यहां तक चीजें समझ में आइए, किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है, किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, टॉपिक्स इसी तरह से वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में अवेलेबल है। ठीक है, और सिर्फ एसएसटी के नहीं, दूसरे सब्जेक्ट भी बता रहा हूं मैं। तो आप क्या करना है, आपको घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताना है magnet brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में, फिशिंग के बारे में देखेंगे कि कैसे सोर्स ऑफ लाइवलीहुड बन सकता है फिशिंग रूरल एरिया में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम कहानी पढ़ेंगे अरुणा की और पारीवेलन की। अरुणा और पारीवेलन कौन है? दोनों हस्बैंड वाइफ हैं। ठीक है, अब इनकी कहानी क्यों पढ़ रहे हैं हम? तो देखो, मैंने पिछले वीडियो में आपको क्या बताया कि जो एग्रीकल्चरल लेबरर्स होते हैं या फिर फार्मर्स होते हैं, वो तो आपने एक कैटेगरी देखी कि रूरल एरियाज में लोग क्या कर रहे हैं, खेतों में काम कर रहे हैं, किसानी कर रहे हैं। लेकिन उसके अलावा भी दूसरे सोर्स ऑफ लाइवलीहुड होते हैं। रूरल लाइवलीहुड को जब आप पढ़ते हो तो there are some various sources from which people are earning money. ठीक है, जो लोग हैं, जो ग्रामीण क्षेत्र में लोग रह रहे हैं, वो पैसा कमाते हैं। कहां से कमाते हैं? तो एक तरीका मैंने क्या बताया था कि फिशिंग भी एक ऑक्यूपेशन होता है, मछली पकड़ के भी लोग पैसा कमाते हैं। मछली पकड़ते हैं, मछली पैसे देती क्या? नहीं, उन मछलियों को बेचा जाता है, क्योंकि आप क्या देखते हैं, फिश क्या एक डाइट फूड है, ठीक है, लोग खाते हैं, खाना खाते हैं उसको। तो इस तरह से क्या है कि मछली पकड़ना, मछली पकड़ के बेचना, ये काम भी करते हैं लोग पैसा कमाने के लिए। रूरल एरियाज में एक सोर्स ऑफ लाइवलीहुड ये भी होता है। ठीक है, तो अब हमारे पास में दो कैरेक्टर कौन है कहानी में, अरुणा है और पारीवेलन है। तो देखो यहाँ पे क्या है, not very far from Kalpattu is the village of Pudupet. अब पुडुपेट क्या है? पुडुपेट एक कोस्टल टाउन है। कोस्टल टाउन क्या होता है, मैंने पहले भी बताया आपको कि जैसे यहां पे हमने देखा तमिलनाडु में, यहां पे क्या है, कलपट्टू है। कलपट्टू से थोड़ा और पास में, मतलब समुद्र के पास में क्या है, एक दूसरा गांव है जिसका नाम क्या है, पुडुपेट। ठीक है, अब पुडुपेट में क्या होता है, तो people here earn their living by fishing. ठीक है, यहां पे लोग अपना जीवन यापन कैसे करते हैं, पैसा कैसे कमाते हैं, तो यहां पे वो फिशिंग करते हैं, मछली पकड़ते हैं, मछली पकड़ के अपना जीवन चलाते हैं यहाँ के लोग। मछली कैसे पकड़ते हैं, तो आप बोलोगे मछली पकड़ने के लिए ये देखो, ये इमेज देखो, ठीक है, इससे आपको थोड़ी सी क्लैरिटी होगी कि लोगों के पास में अपने कैचमरान्स होते हैं, ठीक है, ऐसी बोट होती है, उन बोट पे क्या करते हैं, बोटिंग के थ्रू जाते हैं। आज तो आप देखोगे तो आज तो इंडस्ट्रीज है, फिशिंग इंडस्ट्री होती है बड़ी बड़ी, समुद्र में बड़े बड़े जहाज जाते हैं और वो मछली पकड़ के लाते हैं। लेकिन हम उसे छोटे लेवल पे देख रहे हैं, ठीक है, गांव के लेवल पे देख रहे हैं, रूरल लाइवलीहुड के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। तो लोग क्या करते हैं, लोग अपना मतलब अपनी पूरी तैयारी करते हैं, उनकी बोट्स के साथ में तैयार रहते हैं, नेट्स रहती है उनके पास में, और फिर वो क्या करते हैं, मछली पकड़ने जाते हैं, मछली पकड़ के लाते हैं, उसे बेचते हैं, इस तरह से वो अपना जीवन चलाते हैं, ठीक है। तो पुडुपेट के लोगों का जीवन इस तरह से चलता है। पुडुपेट में ही हमारे दो कैरेक्टर अरुणा और पारीवेलन रहते हैं। अब देखो क्या है, तो their house are close to the sea and one finds rows of catamaran's and nets lying around. तो इन लोगों का जो घर है अरुणा का और पारीवेलन का, तो वो समुद्र के पास में ही है, समुद्र के पास में, और उनके घर के आजू बाजू आपको बहुत सारे कैचमरान्स, नेट्स वगैरह देखने को मिलेंगी। अब ये क्या चीज है कैचमरान्स, मतलब इस तरह की बोट जिससे वो मछली पकड़ने के लिए जाएंगे, उसे कैचमरान कहा जा रहा है लोकल लेवल पे, ठीक है। फिर क्या है नेट्स, तो ये जो नेट होती है तो यहाँ पे क्रिकेट प्रैक्टिस नहीं होने वाली है, यहाँ ये नेट्स के क्या करेंगे, वो मछली पकड़ेंगे, ठीक है, मछली पकड़ेंगे इन द सेंस आपने देखा होगा जाल डाला जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखो ये अंकल को, ये क्या कर रहे हैं, इस तरह से एक जाल फेंक रहे हैं। अब वो जाल में क्या होता है, उसमें आप टैप्स लगा देते हो, ठीक है, बेट्स लगा देते हो ताकि मछली उसे खाए और फंस जाए, तो मछली ये जाल में फंस जाएगी, उस तरह से मछली पकड़ ली जाती है। तो ये तो मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिखाया कि मछली ऐसे पकड़ी जाती है, ठीक है। अब क्या होता है, तो यहां पे हम क्या देख रहे हैं, यहाँ पे वो अंदर जाते हैं समुद्र के, कोस्टल एरिया पे रहते हैं ना, ये कोस्टल एरिया पे रह रहे हैं, इधर पूरा समुद्र है। तो क्या देखने को मिलता है, पुडुपेट के लोग जो हैं, ठीक है, पारीवेलन जो, अरुणा जो है, ये लोग फिशिंग कैसे करते हैं, ये लोग अपने कैचमरान जो उनकी बोट थी उस बोट से वो अंदर जाएंगे समुद्र में, वहां से मछली पकड़ के लाएंगे, ठीक है। इस तरह से वो अपनी लाइवलीहुड को, अपनी लिविंग को अर्न करते हैं। तो at about seven o'clock in morning there is a lot of activity on the beach. अब इनका घर बीच पे ही है, मतलब सबने देखा कि समुद्र के पास में इनका घर है, ठीक है। तो सुबह सात बजे के आसपास क्या होता है, बहुत ज्यादा एक्टिविटी देखने को मिलती है। क्या एक्टिविटी देखने को मिलती है, तो this is the time when the catamaran's return with their catch, ठीक है। तो जो ये बोट लेके गए थे ना पकड़ने मछली, ये लोग अब वापस आ जाते हैं सुबह सात बजे के आसपास। वापस आते हैं सात बजे के आसपास, मतलब और पहले गए होंगे, दो बजे रात से चले जाते हैं। अभी आगे कहानी बताऊंगा तब समझाऊंगा। तो सात बजे के आसपास ये लोग वापस आते हैं, अपनी मछलियां पकड़ के वापस लेके आते हैं, ठीक है, with their catch and women gather to buy and sell fish. और महिलाएं जो रहती वो इकट्ठी हो जाती है वहां पे मछलियां बेचने के लिए, मछलियां खरीदने के लिए। तो बहुत भीड़ भाड़, जैसे मार्केट लगता है ना, तो मार्केट सुबह सुबह लगता है, क्यों? क्योंकि ताजी ताजी मछलियां आई हो रही थी पकड़ के, ठीक है। तो इस तरह से सुबह सुबह का जो टाइम रहता है वहां पे क्या होता है फिशिंग के लिए, आप देखोगे फिशिंग एक्टिविटी जो है तो बहुत ज्यादा रहती है। ये मैंने आपको पुडुपेट का एक सिनेरियो समझाया। अब हम अरुणा और पारीवेलन की कहानी भी समझते हैं। तो story of Aruna and Parivelan, क्या करते हैं ये लोग, देखिए। तो अरुणा बताती है कि अरुणा के हस्बैंड जो है पारीवेलन, तो पारीवेलन के साथ अरुणा का भाई और अरुणा के देवर, मतलब brother and brother in law, ये दोनों जो रहते हैं, तो और हस्बैंड पारीवेलन, ये तीनों लोग क्या करते हैं, ये तीनों लोग मछली पकड़ने जाते हैं और अरुणा का काम क्या होता है, वो बैक एंड पे सपोर्ट देती है इनको। कैसे, जब वो मछली पकड़ के लाते हैं तो बेचने का काम अरुणा कर देती है, ठीक है, बेचने का काम अरुणा कर देती है। अब क्या होता है, तो जो मछली पकड़ के लाए और बेचा, बेचने के बाद में जितनी भी सेल होती है, ठीक है, तो उस सेल को क्या किया जाता है, चार हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। तीन हिस्से होते हैं, एक पारिवेलन का, एक पारिवेलन के भाई का और एक अरुणा के भाई का। और चौथा हिस्सा जो रहता है तो वो मेंटेनेंस के लिए, मतलब मेंटेनेंस में जैसे क्या है कि आप पकड़ने जा रहे हैं तो नेट लग रहा है आपको, बेट्स लग रहे हैं, वो सारी चीजें जो लग रही है ना, तो चौथा हिस्सा मेंटेनेंस का होता है। अब क्या होता है, अब क्योंकि बोट और बोट के ऊपर जो इंजन है, नेट्स वगैरह जो है वो सब कुछ किसका होता है, अरुणा और पारिवेलन का होता है, तो चौथा हिस्सा भी वो अपने पास रख लेते हैं, ठीक है। इस तरह से उन्होंने अपना प्रॉफिट शेयर करके रखा है, प्रॉफिट उन्होंने अपना क्या करके रखा है, डिवाइड करके रखा है। ये सिस्टम उनका चल रहा है, ठीक है, ये सिस्टम उनका चल रहा है, इस तरह से चीजें ऑपरेट हो रही है। फाइन, ये मैंने आपको अरुणा और पारिवेलन की कहानी समझा दी है। अरुणा पारिवेलन की कहानी यहां तक समझ में आई है। अब आगे देखो क्या है, तो आगे ये बताया गया है किस तरह से वो फिशिंग पे जाते हैं। अब उन्होंने अपनी बोट पे अपना जो कैच मारा है ना, उस पे क्या एक इंजन सेट करवा लिया है। तो इंजन से उन्हें क्या फायदा मिलता है कि वो और ज्यादा अंदर तक जा सकते हैं समुद्र में, ठीक है, और ज्यादा मछलियां पकड़ के ला सकते हैं। उनका दिन जो है ना वो ऐसे स्टार्ट होता है कि रात में दो बजे कौन, पारिवेलन और पारिवेलन के भाई लोग ये सब मछली पकड़ने के लिए समुद्र में निकल जाते हैं। रात में क्यों जाते हैं? क्योंकि सुबह सुबह उन्हें बेचना होगी और रात के टाइम पे क्या रहता है कि पानी थोड़ा सा स्टेबल रहेगा, दूसरी एक्टिविटीज नहीं रहेगी, मछली अच्छा अच्छा कैच मिलेगा उन्हें, ठीक है। ये हो गया। अब जब वो क्या होता है, सुबह लेके आते हैं मछली पकड़ के, तो अरुणा जो है बेचने का काम कर देती है। बेच के फिर उनका दिन खत्म हो गया, मतलब उनका काम वर्किंग आवर्स खत्म हो गया, अब जाके सोएंगे। फिर क्या होता है, अगले दिन शाम से वापस तैयारियां चालू हो जाती है। तो शाम को क्या है, नेट्स वगैरह अपनी टैंगल कर लेते हैं, तैयारी कर लेते हैं कि हाँ चलो फिर से जाना है अब समुद्र में, तो शाम से तैयारी हो जाती है। इस तरह से उनका सिस्टम चलता रहता है। अब क्या होता है कि साल के चार महीने जो रहते हैं, जब जो ब्रीडिंग टाइम रहता है, जिस समय पे मछलियां ब्रीड कर रही होती है, मतलब मछलियां अपने अंडे देती है ना, कि अब मछलियां अंडे दे दी हैं तो मछलियां बड़ी होगी, तो उस टाइम पीरियड पे ये कहाँ, ये मछली पकड़ने के लिए नहीं जाते हैं। अब उस टाइम पे जब ये मछली पकड़ने के लिए नहीं जाएंगे तो पैसा कहां से आएगा, तो ये लोन वगैरह ले लेते हैं, ठीक है, लोन वगैरह ले लेते हैं। और इस कारण से कभी-कभी क्या होता है कि ये डेप्ट ट्रैप टाइप से फंस जाते हैं कि जिससे लोन लिया है तो उस ट्रेडर ने क्या बोल दिया है कि अब आप आपकी मछली ऑक्शन में नहीं बेचोगे, ठीक है, बोली नहीं लगाओगे, आपकी पूरी मछलियां जितनी भी पकड़ के लाओगे आपको हमें बेचना होगा। तो ऐसे कभी-कभी क्या रहता है, वो जो टाइम पीरियड रहता है, अरुणा अपनी कहानी में बताती है कि वो टाइम पीरियड इनके लिए बड़ा हार्ड रहता है। क्यों? क्योंकि उनके पास ज्यादा पैसे नहीं आते, कम कीमत में उन्हें ट्रेडर को अपनी मछलियां बेचना पड़ती है, ठीक है। तो ये कहानी हमारी यहाँ पे कंप्लीट होती है। अच्छा, एक चीज आपने क्या सीखी पता है, स्मॉल फार्मर्स के केस में भी देखा आपने, यहाँ पे जो फिशरमैन है उनके केस में भी आपने देखा कि हमेशा क्या किया जा रहा है, जो मिडिल मैन होता है वो इन्हें एक्सप्लॉइट करता है। मिडिल मैन इन्हें क्या कर लेता है, एक्सप्लॉइट कर लेता है। ये चीज आपको समझना होगी, जानना होगी। इसी के साथ हमारा ये वाला टॉपिक कंप्लीट होता है। I hope चीजें समझ में आई है? किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह। Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे जो है रूरल लाइवलीहुड। देखिए चैप्टर हमने पूरा लगभग लगभग कंप्लीट कर चुके हैं। अब चैप्टर का जो हेडिंग है और ये जो टॉपिक है दोनों सेम ही है, रूरल लाइवलीहुड। तो ये एक तरह से कंक्लूसिव वीडियो है, ठीक है, जिसमें आपको कंक्लूड करना है कि आपने जो पूरे चैप्टर में कहानियां पढ़ी, ठीक है, जो अलग अलग कंसेप्ट सीखे आपने, तो वो किस बारे में है। आखिरकार आप अगर एक शब्द में आपसे पूछा जाए कि रूरल लाइवलीहुड के बारे में आप क्या जानते हैं, तो ये वो वीडियो है, ठीक है, ये वो कंक्लूजन है जो आपको बताएगा कि हाँ हमने जो पूरा चैप्टर पढ़ा तो उससे हमने ये सीखा, कंक्लूजन ये निकालते हैं हम, ठीक। तो अब क्या हो रहा है, जैसे हम रूरल लाइवलीहुड की बात करते हैं, रूरल में लोगों, रूरल एरियाज में, गांव में लोगों का जीवन कैसे चलता है, तो हमने क्या देखा, basically they they are dependent on farm activities. Farm activities में क्या जाएगा, मतलब खेत से जुड़े हुए काम कर रहे हैं, वो खेती कर रहे हैं, ठीक है। साथ ही साथ क्या है, लोग नॉन फार्म एक्टिविटीज को भी परफॉर्म कर रहे हैं। अब नॉन फार्म एक्टिविटीज क्या हो रही है, मतलब जहां पे वो खेती नहीं कर रहे हैं। सिंपल सी चीज है, फार्म एक्टिविटीज मतलब जहां पे खेती कर रहे हैं, नॉन फार्म एक्टिविटीज मतलब जहां पे खेती नहीं कर रहे हैं। दो तरह के काम हो गए, बोलो हाँ, ठीक है, ये समझ में आया। अब आगे देखो क्या है, तो this involves operation such as preparing the land, sowing, weeding and harvesting of crops. तो फार्म एक्टिविटीज में आप ये सारा काम कर रहे हैं, ठीक है, आप जमीन को प्रिपेयर कर रहे हैं, सोइंग, वीडिंग, इन सारे कामों को कर रहे हैं, ये फार्म एक्टिविटी का पार्ट हो गया। नॉन फार्म एक्टिविटी में क्या आता है, नॉन फार्म एक्टिविटी में अगर आप देखेंगे तो यहां पे dairy farming, fishing, trading, labours, ये सारे काम। तो नॉन फार्म एक्टिविटी में हमने देखा था कलपट्टू विलेज की जब आपने कहानी पढ़ी, सुनी, समझी, जानी, तो उसमें आपको समझ में आएगा कि लोग डेयरी फार्मिंग भी कर रहे हैं, ठीक है। शेखर के केस में आपने क्या देखा, गाय पाल के रखी उसने। लोग क्या कर रहे हैं, फिशिंग कर रहे हैं, तो अरुणा वाली कहानी देखी आपने, उसमें फिशिंग की जा रही है। ट्रेडिंग करते हैं, तो ट्रेडिंग में आपने देखा होगा कुछ दुकानें थी कलपट्टू में, वो दुकानें क्या कर रही हैं, तो कोई साइकिल सुधार रहा है, कोई किसी प्रकार का क्या कर रहे हैं, जैसे ट्रेडर्स थे तो आपने देखा शेखर का पूरा प्रोडक्ट खरीद लिया, उसने कहीं और ले जाके बेच दिया, पूरे फसल जितना भी प्रोड्यूस हुआ था वो सारा खरीद के कहीं और ले जाके बेच दिया। तो ये सारी एक्टिविटीज ऐसी हैं जो गांव में तो हो रही है, रूरल लाइवलीहुड का पार्ट है, लेकिन खेती नहीं है। बाकी खेती यहां पे आप देख ही रहे हो, जिसमें लोग क्या कर रहे हैं, involves operation such as preparing the land, sowing, weeding, harvesting crop, मतलब पूरी खेती हो रही है यहाँ पे, ठीक है। क्लियर हो गया ये farm activity, non farm activity, both are the part of rural livelihood. Rural rural livelihood का पार्ट होती है दोनों चीजें। आगे क्या है, we we depend on nature for the growth of these crops, hence life revolve around certain season. और क्या होता है फार्म एक्टिविटीज में, जैसे आप देखोगे तो आप नेचर के ऊपर पूरी तरह से डिपेंडेंट हो। सॉइल नेचर से मिल रही है, पानी आपको कहां से मिल रहा है, नेचर से मिल रहा है, टेम्परेचर, वो जो क्लाइमेटिक कंडीशंस डेवलप हो रही है वो आपको नेचर से मिल रही है।
तो इस सेंस में आप पूरी तरह से किसके ऊपर डिपेंडेंट हो यहाँ पे, इस सेंस में आप पूरी तरह से डिपेंडेंट हो फार्म एक्टिविटीज के ऊपर। और फार्म एक्टिविटीज जो है वो किस पे निर्भर करती है, वो करती है नेचर के ऊपर। तो नेचर, फार्म एक्टिविटी, लोगों की लाइफ, सब कुछ आपस में जुड़ी हुई है, ठीक है। Hence life revolves around certain season. तो आप देखते हो कि बारिश आती है, बारिश के साथ में किसान तैयार हो जाता है कि हाँ तैयार हो जाओ, अपना सीजन आ गया। जैसे आपको पता है ना, जून जुलाई में आपके स्कूल खुलने वाले रहते हैं, तो आप तैयार हो जाते हो। उसी तरह से जून जुलाई में किसान भी तैयार हो जाते हैं कि हाँ भैया मेरा भी स्कूल खुलने वाला है, मतलब मुझे भी अपनी खेती के लिए तैयार होना होगा, ठीक है। फिर क्या होता है, फिर आगे उस तरह से आप, आपको पता है कि आपका मिड टर्म एग्जाम होगा कहाँ, दिसंबर, दिसंबर नहीं, मिड टर्म एग्जाम जैसे अक्टूबर नवंबर, तो किसान भी तैयार रहता है कि हाँ मुझे अब हार्वेस्टिंग करना है। तो हम वही तो कर रहे हैं, हम सब इंसान क्या कर रहे हैं, सीजन्स से जुड़े हुए हैं हम, हमारी जो लाइफ है वो कहीं ना कहीं सीजन्स के अराउंड रिवॉल्व होती है, ठीक है। आगे देखो क्या है, तो rural people in different regions of the country grow different crops. और यहां पे हमें एक चीज और क्या देखने को मिलती है कि ये सीजन्स के हिसाब से जो रूरल लाइवलीहुड में लोग खेती कर रहे हैं, तो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग एरियाज में लोग अलग-अलग तरह की क्रॉप्स ग्रो करते हैं depending on the climatic condition, soil. जैसे आप देखोगे राजस्थान में पानी नहीं है तो वहां पे लोग खेती नहीं करेंगे चावल की, ठीक है, वहां पे आप पैडी कल्टीवेशन नहीं देखोगे, वहां पे वो दूसरी क्रॉप्स को ग्रो करेंगे। वही चीज आप देख रहे हो तमिलनाडु में जो कलपट्टू विलेज के बारे में हमने पढ़ा, तो वहां पे पानी सफिशिएंटली अवेलेबल है, बारिश होती है, तो उस कारण से लोग वहां पे क्या कर रहे हैं, राइस कल्टीवेशन कर रहे हैं, पैडी कल्टीवेशन कर रहे हैं। तो ये मैंने आपको समझाया आपको, ठीक है, कि रूरल लाइवलीहुड में farm activity, non farm activity होती है। फार्म एक्टिविटी में ये सारी चीजें होती है, मैंने आपको बता दिया। नॉन फार्म एक्टिविटी में क्या होता है वो बता दिया। क्लियर है यहां तक चीजें। अब आगे देखो क्या है कि आपने जो पूरा ग्रामीण क्षेत्र को समझा कि लोग कैसे जी रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, इसमें एक चीज ये जानने वाली है कि इतना आसान नहीं है लेकिन, ठीक है, तो देयर आर चैलेंजेस. तो रूरल लाइवलीहुड एंड चैलेंजेस, मतलब किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है किसानों को, छोटे किसानों को, बड़े किसानों को, क्या दिक्कतें होती है वो देख लो एक बार। कंक्लूजन है, ठीक है, तो क्या है, most farmers grow crops both for their own requirement and also to sell in the market. अब आपको पता है कि अगर जैसे फार्म एक्टिविटीज को परफॉर्म कर रहे हैं, खेती कर रहे हैं, तो खेती कर रहे हैं तो वो क्यों कर रहे हैं खेती, ताकि वो क्रॉप्स को जो ग्रो करेंगे तो वो अपने खुद के लिए करेंगे, ठीक है, क्यों, क्योंकि खाना है ना उन्हें, तो अब वो खुद के लिए भी क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं और बाकी उन्हें साल भर जीना भी है, तो जीने के लिए सिर्फ ऐसा थोड़ी ना कि क्रॉप्स जो ग्रो करी तो क्रॉप्स के कपड़े पहन लेंगे, क्रॉप से ही उनकी सारी चीजें हो जाएंगी, तो उन्हें क्या करना पड़ता है, अपनी दूसरी जरूरतों के लिए भी तो पैसा चाहिए रहेगा। तो वो ये आशा करते हैं, ठीक है, ये उम्मीद लगाते हैं कि हमने खेती करी है, जो हमारे अनाज हमारी जरूरतों के बाद में बचेगा उसे हम बेच देंगे, उससे पैसे मिल जाएंगे और उस पैसे से हम हमारा जीवन चला पाएंगे, ठीक है। तो most farmers grow crops both for their own requirements and also to sell in the market. Market में बेचने के हिसाब से भी वो ये काम करते हैं, ठीक है। आगे देखो क्या है, तो some have to sell to traders from whom they have borrowed money. अब कुछ किसानों को क्या करना पड़ता है, ये ट्रेडर को बेचना पड़ता है। क्या, जैसे अब आपने क्या करा है, फसल ग्रो करी, आपने खुद की जरूरतें पूरी कर ली है, अब आप मार्केट में बेचोगे। लेकिन क्या होता है, जैसे हमने शेखर के केस में देखा था कि अगर आप किसी लोन के तले दबे हुए हैं तो अधिकतर किसानों को क्या करना पड़ता है कि जो रूरल लाइवलीहुड में लोगों, जो गांव में लोग जी रहे हैं ना, तो उन्हें क्या करना पड़ता है कि डायरेक्ट वो अपने हिसाब से चीजें नहीं बेच सकते, अपने हिसाब से चीजें नहीं कर सकते। वो डिपेंडेंट होते हैं किसके ऊपर, वो डिपेंडेंट होते हैं फार्मर्स, ट्रेडर्स के ऊपर। तो यहां पे वही बताया गया, some have to sell to traders from whom they have borrowed money. अगर उधार लिया है तो उस उधार को चुकाया कैसे जाता है, तो वो अपनी फसल उस ट्रेडर को बेचते हैं, जिसके चलते वो सही कीमत नहीं ले पाते हैं। मान लो, ठीक है, मैं किसान हूं, मैं अपनी फसल अपने हिसाब से जिसे चाहूंगा उसे बेचूंगा, तो जब मुझे सबसे बढ़िया सौदा होते हुए मिलेगा, ठीक है, जो बेस्ट प्राइस देगा, मैं उसे बेचूंगा। लेकिन जब मैं ट्रेडर से पैसे लेके बैठा हूं उधार, और ट्रेडर ने क्या बोल दिया कि आपकी क्रॉप आप मुझे ही बेचोगे, तो ट्रेडर मुझे कम पैसे देगा तो भी मुझे उसे ही बेचना पड़ेगी। तो इस तरह से किसान के सामने ये चैलेंज है, रूरल लाइवलीहुड में हमें ये चैलेंज देखने को मिलता है, ये समस्या देखने को मिलती है, ठीक है। आगे क्या है, तो for their survival many families need to borrow money for their work और when no work is available. अब क्या होता है, जैसे आपने तुलस, तुलसी की कहानी जो देखी थी, तो तुलसी की कहानी में आपने क्या देखा, तुलसी की कहानी में आपने देखा कि फार्मर्स जो रहते हैं, लैंडलेस लेबर्स जो रहते हैं, तो उनकी जो जरूरतें रहती है, तो उन जरूरतों को पूरा करने के लिए कभी-कभी उन्हें उधार लेना पड़ता है, ठीक है। अब क्या होता है, जरूरतें हैं, मान लो अगर काम है तो वो किसी के अंडर में काम करके अपनी जरूरतों को पूरी कर लेंगे, लेकिन अगर काम ही नहीं है तो फिर तो पैसे ही उधार लेना पड़ेंगे। एक बार पैसे उधार ले लिए तो आप क्या है, फिर उसके आदी हो जाओगे, आदी इन द सेंस कि आप उसके अंडर में चले गए, अब आप डेब्ट ट्रैप में फंस गए एक तरह से। तो वो चीज हमें यहां देखने को मिलती है, वो चीज हमें यहां समझने को मिलती है। आया समझ में? तो there are some families in rural areas which thrive on large acres of lands. तो जैसे रामालिंगम की केस देखी थी आपने, रूरल एरिया में अगर रूरल लाइवलीहुड की बात करते हो तो ये तो चैलेंजेस आपने देख लिए, लेकिन कहीं कहीं क्या है, अनइक्वालिटी भी देखने को मिलती है, इनइक्वालिटी देखने को मिलती है, आपको एक लार्ज स्केल पे इनइक्वालिटी देखने को मिलेगी। कैसे? तो कुछ फार्मर्स तो है जिनके पास क्या है, बहुत ज्यादा जमीन है, तो there are some families in rural areas which thrive on large acres of land, ठीक है, बहुत बड़ी बड़ी जमीनों पे वो थ्राइव कर रहे हैं। बिजनेसेस एंड अदर एक्टिविटीज, उनके बिजनेस चल रहे हैं, जैसे हमने देखा राइस मिल चलती थी रामालिंगम की, उसकी शॉप वगैरह थी पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर की। तो कि, किसी किसी के पास बहुत कुछ है, ठीक है। However most small farmers, agricultural labourers, fishing families, craft person in the villages do not find enough work to keep themselves them, them employed throughout the year. ये एक बड़ा चैलेंज है। तो ये जो अनइक्वालिटी की मैं बात कर रहा हूं ना, कि किसी के पास जमीन है, बिजनेस चल रहे हैं, सब कुछ है, और कुछ जो लोग हैं शेखर की तरह, ठीक है, अरुणा की तरह, तो ये लोग क्या है, एग्रीकल्चरल लेबरर की तरह काम कर रहे हैं, फिशिंग फैमिली की तरह काम कर रहे हैं, और ये ऐसे काम कर रहे हैं कि इनके पास साल भर काम भी नहीं होता है, ठीक है, इनके पास साल भर काम नहीं होता है, Not enough work to keep them employed throughout the year. अब जब साल भर काम नहीं होगा तो साल भर पैसा कहां से आएगा, और जो कर्ज के चक्कर में फिर फंस जाते हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ये कंक्लूजन था। I hope आपको समझ में आ पाया है रूरल लाइवलीहुड के बारे में। एक इनडेप्थ हमने एनालिसिस किया है, कहानियों के थ्रू समझा है बच्चों, ठीक है। कहानियों में हमने बहुत सारी चीजें सीखी कि लोग जी कैसे रहे हैं, कहां पे, गांव में लोगों का जीवन कैसे चल रहा है, वो चीज आपको क्लियर होना चाहिए, समझ में आना चाहिए। अब आपने गांव समझ लिया, नेक्स्ट वीडियो में आप क्या पढ़ेंगे, मतलब जो नेक्स्ट चैप्टर है हमारा, तो उसमें आप देखेंगे शहर में कैसा लाइवलीहुड होता है, ठीक है, शहर में लोग कैसे जीवन जीते हैं। तो ये ध्यान रखना, पूरा जो भी चैप्टर आपने पढ़ा ना, इसको बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखना, स्टोरीज को, कंसेप्ट्स को, क्योंकि हम कंपेयर भी करते चलेंगे अब अगले चैप्टर में। तो हमारा चैप्टर यहां पे जो है वो थ्योरी पार्ट पे कंप्लीट होता है, ठीक है। थ्योरी पार्ट पे मैंने आपको सारे टॉपिक्स समझा दिए, चैप्टर हुआ है हमारा कंप्लीट। एंजॉय। मुझे पता आप भी ऐसे ही खुश हो रहे होंगे कि हाँ चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी क्या है, नेक्स्ट वीडियो में हमारा एनसीईआरटी सोल्यूशन बचा है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम एनसीईआरटी सोल्यूशन को कंप्लीट कर लेंगे, तो जिसके थ्रू हमारा चैप्टर क्या है पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा, थ्योरी पे भी और क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट पे भी। तो इसी चैप्टर का एक और वीडियो आएगा जिसमें आपको एनसीईआरटी सोल्यूशन मिल जाएंगे और चैप्टर फिर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। बाकी थ्योरी पार्ट पे यहां तक चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। Magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ सिस्टमेटिक वे में एक अरेंज फॉर्मेट में वीडियो लेक्चर्स के थ्रू अवेलेबल है। आपको क्या करना है, आपको घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, पढ़ना है, निश्चिंत होकर वीडियोस देखना है। मजे की बात कि सारे video lectures free of cost available है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एनसीईआरटी सोल्यूशन के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम एनसीईआरटी सोल्यूशन डिस्कस करेंगे। किस चैप्टर के, तो जिस चैप्टर को थ्योरी पार्ट पे पूरी तरह से हम डिस्कस कर चुके हैं। जी हाँ, क्लास सिक्स Civics का चैप्टर, चैप्टर है रूरल लाइवलीहुड। चैप्टर के सारे टॉपिक्स, सारे मतलब सारे, ठीक है। पिछले वीडियो तक हमने चैप्टर को थ्योरी पार्ट पे पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। I hope आपको सारे टॉपिक्स समझ में आए हैं। अभी क्या है, तो अभी ये है कि क्वेश्चन आपके पास भी है, क्वेश्चन मेरे पास भी है, लेकिन चाहिए क्या सर, आंसर चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो में हम एनसीईआरटी सोल्यूशन को डिस्कस करने वाले हैं। एनसीईआरटी क्वेश्चंस जो हैं उनके आंसर को मैं आपको बता दूंगा, ताकि आप आसानी से क्या कर सके, अपना चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट कर सकें। फिर वही चीज बता रहा हूं, सिक्स क्लास में हो, छोटे हो, चलो उंगली पकड़वा दिए, ठीक है, लेकिन आपको खुद से आंसर लिखना सीखना चाहिए, क्योंकि हम जब थ्योरी पार्ट पे अच्छे से पढ़ते हैं तो ये मैं एक्सपेक्ट करूंगा आपसे कि आप आंसर लिखना सीख जाओ। जितनी जल्दी सीखोगे उतना एडवांटेज मिलेगा आपको, ठीक है। देखो तो क्या है, हमारे पास ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, पांच क्वेश्चन है। अब पांच, पांचों क्वेश्चंस को समझते हैं हम क्या है। तो पहला क्वेश्चन क्या बोलता है, you have probably noticed that people in Kalapattu are engaged in variety of non farm work.
List five of this, direct question है। हमने देखा कि गांव में लोग खेती तो कर ही रहे हैं, लेकिन खेती के अलावा भी कुछ काम करते हैं। वही चीज कलपट्टू में भी देखी थी। तो जो नॉन फार्म एक्टिविटीज है, जो खेती के अलावा है, वो क्या क्या है, उनका नाम बताओ, ठीक है। तो the people of Kalpattu village are engaged in non farm activities like, like क्या, मेकिंग पॉट्स, मटके बनाते हैं, मेकिंग बास्केट, तो हमने देखा था कि वो बांस वगैरह से क्या करते हैं, बास्केट्स बनाते हैं, टोकरियां बनाते हैं। मेकिंग ब्रिक्स, तो ईंट वगैरह बनाई जाती है, जैसे आपने देखा होगा, सुना होगा क्या कि ईंट के भट्टे होते हैं गांव के पास में, जहां पे मिट्टी ले जाई जाती है, मिट्टी से ईंट बनाते हैं, ईंट को पकाया जाता है, फिर वो ईंटों से क्या बनता है, घर बनता है, वहां पे लोग काम करते हैं। तो रूरल लाइवलीहुड का एक पार्ट ये भी हो जाता है, मेकिंग ब्रिक्स। मेकिंग यूटेंसिल्स, तो मेकिंग यूटेंसिल्स में क्या है कि कुछ लोग मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, ठीक है, कुछ लोग क्या करते हैं, मेटल के बर्तन बनाते हैं, एक काम ये भी होता है। तो ये नॉन फार्म एक्टिविटी में आता है। खेती थोड़ी ना हो रही है, आप ऐसा थोड़ी ना कि एक मटका लगाओगे एक मटके का पेड़ बन जाएगा। वहां पे आप क्या कर रहे हो, काम कर रहे हो अपनी लाइवलीहुड अर्न करने के लिए, जो कि खेती से अलग है और गांव में कर रहे हो, ठीक है। मेकिंग बुलक कार्ड्स, जी हाँ, बुलक कार्ड्स पे कितने बच्चे बैठे हैं वो बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में, समझते हो ना। बैलगाड़ी होती है, तो बैलगाड़ी क्या है, बैल तो नेचुरल है, ठीक है, वो तो आ, मतलब जैसे काऊ है तो वहां से बैल आएंगे और फिर वो बड़े हो जाएंगे, लेकिन बुलक कार्ट जो होती है, जो गाड़ी होती है ना, वो कैसे बनती होगी, तो वो गाड़ी बनाई जाती है। तो जो कारपेंटर्स वगैरह होते हैं वो काम क्या करेंगे, वो बुलक कार्ट्स बनाएंगे। तो ये क्या हो गई, ये कुछ नॉन फार्म एक्टिविटीज हो गई जो कहां पे परफॉर्म की जाती है, कलपट्टू में। बता दिया। चलो अगला क्वेश्चन क्या देखिए, तो list the different list the different types of people you read about in Kalpattu who depends on farming, who is poorest among them and why. हम्म, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, डिफरेंट टाइप ऑफ पीपल। इंसान का नाम नहीं पूछा आपने, जो कहानियां पढ़ी है ना, शेखर की कहानी पढ़ी आपने, अरुणा की कहानी पढ़ी, तो कहानी नहीं पूछी आपसे। आपसे क्या पूछा कि आपने अलग अलग तरह के लोग देखे कलपट्टू विलेज में, लैंडलेस लेबर देखा आपने, ठीक है, आपने स्मॉल फार्मर्स देखे, लार्ज फार्मर्स देखे, सभी को देखा। तो अब आपको ये बताना है who is poorest among them, सबसे गरीब कौन है और क्यों है वो। चलो तो देखते हैं आंसर क्या है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, बार्बर्स भी थे, ब्लैकस्मिथ भी थे, वीवर्स थे, वॉशरमैन थे, लेबर्स थे, शॉपकीपर्स थे, ट्रेडर्स थे। Traders are some of the families who live in Kalpattu village. ये सारी अलग अलग तरह की फैमिलीज है। इसमें प्लस आप फार्मर्स तो कर ही सकते हैं, तो प्लस फार्मर्स में तो क्योंकि ये तो बेसिक एसेंस हो गया ना, तो प्लस फार्मर तो आप कर ही सकते हैं, तो ये हो गया। और उसके बाद में क्या है, तो ये सारे जो लोग रहते हैं, तो traders, shopkeepers, weavers and labours are some of the people amongst them who depend on farming. अब यही लोग खेती भी करते हैं, ठीक है, ये तो इनका साइड बिजनेस है कि ट्रेडिंग कर रहे हैं, किसी ने क्या करके रखा है, जैसे हमने देखा किसी ने एक छोटी सी दुकान खोल के रखी है, छोटी सी शॉप है, जो क्या कर रहा है वहां पे बिस्कुट गोली बेच रहा है, ठीक है, एक तरह से छोटे छोटे सामान बेच रहा है, लेकिन वो खेती भी करता है, ठीक। अब क्या है, तो ordinary labour is the poorest among them.
ऑर्डिनरी लेबर, लैंडलेस लेबर जो है, जिसके पास में दूसरा सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, सिर्फ वो खेती कर रहा है और खेती भी किसी और के खेत पे काम कर रहा है, ठीक है, तो वो लोग क्या होते हैं, वो लोग सबसे ज्यादा गरीब की कैटेगरी में आते हैं यार, poorest among them, because their earning depends on the availability of labour in farming और any other work which they can do. तो उनके पास पैसा कहां से आएगा? जैसे मान लो अगर आप किसकी बात कर रहे हैं, एक वीवर की, तो वीवर का तो चलो ठीक है, वो खुद से कपड़ा बना के बेच देगा, पैसे कमा लेगा। लेकिन जो ऑर्डिनरी लेबर है उसके पास ऑप्शन सिर्फ एक यही है कि कोई मुझे काम पे बुला ले तो मैं काम करूंगा तब पैसा आएगा। अगर कोई काम पे ही नहीं बुलाएगा तो उसके पास पैसा कहां से आएगा बताओ। तो इस सेंस में क्या है कि ऑर्डिनरी लेबर जो होते हैं they are the poorest among them, ठीक है, सबसे ज्यादा गरीब ऑर्डिनरी लेबर होते हैं। आ गया ना समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो imagine, imagine you are a member of fishing family. आप क्या है, एक मछुआरों के परिवार से आप बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो आपकी फैमिली में क्या की जाती है, फिशिंग की जाती है, बढ़िया है, सुबह से नाव पे बैठ के चले जाना मछली पकड़ने, ठीक। तो imagine you are a member of fishing family and you are discussing whether to take a loan from the bank और for for an engine, what would you say, ठीक है, आपकी फैमिली में डिस्कशन चल रहा है कि लोन लेना चाहिए। अब आपको ये सजेस्ट करना होने कि आपको लोन बैंक से लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, ठीक है, लेना चाहिए तो क्यों लेना चाहिए, आपका क्या स्टैंड होगा उस पर। क्वेश्चन आ गया समझ में? आंसर देखो, अब आंसर क्या है, तो if I were a member of fishing family, ठीक है, अगर मैं एक फिशिंग फैमिली का मेंबर होता तो I would say we must take loan from the bank to improve the condition of our occupation, ठीक है, हमें लोन लेना चाहिए ताकि हम क्या कर सके। लोन इसलिए नहीं लेना चाहिए कि लोन के पैसे लेके घूम फिर के आ जाओ कहीं पे। लोन के पैसे से हमें क्या करना चाहिए, हमारी वर्किंग कंडीशन जो हमारा जो ऑक्यूपेशन है, मतलब फिशिंग करते हैं ना, तो उस ऑक्यूपेशन को, उस कंडीशन को इंप्रूव करने के लिए हमें लोन लेना चाहिए। अब लोन लेने से कंडीशन कैसे इंप्रूव हो जाएगी वो समझो। देखो बच्चों, ये जो क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन आपको खुद करना चाहिए, मैं बार-बार बोलता हूं, ठीक है, लेकिन फिर भी अब दया आ जाती है तो बता देता हूं मैं आपको, लेकिन आपको खुद प्रैक्टिस करना चाहिए। तो जो लोग खुद से कर रहे हैं वेल एंड गुड, बहुत बढ़िया काम कर रहे हो आप, ऐसे क्वेश्चन आपको खुद अटेम्प्ट करना चाहिए क्योंकि आपसे पूछा है ना, आप बताओ। लेकिन फिर भी मैं क्या कर देता हूं, आपको एक रेडीमेड फॉर्मेट बता देता हूं, बाकी आप खुद से करोगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। तो अब क्या होगा कि लोन लेने से कैसे कंडीशन इंप्रूव होगी, समझो इस चीज को। The best quality net for fishing cost very high. अब क्या है, जब जो अच्छी क्वालिटी की नेट होती है जिसमें मछलियां बहुत जल्दी आप पकड़ सकते हो, मजबूत जो रहती है, खराब नहीं होती है, वो बहुत महंगी होती है। अब महंगी नेट है तो महंगी नेट कहां से लाओगे आप, आपके पास पैसा तो लगेगा, पैसा किसी और से उधार लोगे वो ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करेगा। तो उससे बेहतर क्या है कि आप बैंक से लोन लो ना, बैंक से लोन लेने पे आपको क्या है, कम इंटरेस्ट रेट पे चीजें मिल जाएगी। तो ये है the best quality net for fishing cost very high and therefore it is necessary that we should go for the loan and we should take the loan from bank, ठीक है, ये हो गया। Catamaran engines are very useful for fishing because with the help of these we can go far away to catch fishes. अब क्या होता है, कैटमरान इंजन्स जो होते हैं, जो उनकी बोट रहती है ना जिससे वो मछली पकड़ने जाते हैं, उस पर अगर आप इंजन रख लोगे तो इंजन क्या करेगा, आपको तेजी से बहुत दूर तक ले जा सकता है।
फिशिंग करने जाओगे आप कोने कोने पे तो मछलियां आएगी नहीं है, आप कहां जाओ, अंदर गहरे पानी में जाओगे वहां मछली मिल जाएगी आपको। अब वो इंजन जो लाना है तो इंजन आपको गिफ्ट नहीं मिलेगा, आपको खरीदना पड़ेगा। खरीदने के लिए क्या लगेंगे, पैसे। पैसे कहां से आएंगे, तो आप ये लोन लोगे तो लोन से आप अच्छी क्वालिटी की नेट ले सकते हो। आप क्या कर सकते हो, कैचमैन पे इंजन रख सकते हो जिससे आप और अंदर तक जाके और ज्यादा मछलियां पकड़ सकते हो। ज्यादा मछली पकड़ोगे ज्यादा पैसे कमाओगे ना। तो उस सेंस में क्या है, लोन को यहां मतलब लोन लेना यहां पे फ्रूटफुल दिख रहा है हमारे को। आगे क्या है, poor poor fisherman can not purchase these items because they are very costly. अब क्या होता है, जो गरीब मछुआरे होते हैं, पुअर फिशरमैन होते हैं, वो ये खरीद नहीं सकते हैं, ठीक है, क्यों? क्योंकि बहुत ज्यादा कॉस्टली होता है। So we must take loan from bank to improve our social status. लेकिन अब गरीबी के कारण खरीद नहीं सकते, इसका मतलब ये नहीं हाथ पे हाथ रखे बैठे रहे। अगर आप लोन लेते हो, लोन लेके खरीदते हो और लोन को चुका देना वापस, क्यों? क्योंकि आप जब खरीदोगे तो दिखती बात है कि यहां से आप पैसा दो पैसा ज्यादा कमाओगे। जब दो पैसा ज्यादा कमाओगे तो जो लोन का अमाउंट है वो रीपे भी कर सकते हो, ठीक है। तो उस सेंस में ये आपका सजेशन रहना चाहिए कि हाँ भैया लोन ले लो, क्यों? क्योंकि लोन लेने से आपकी सोशल स्टेटस, आपकी ऑक्यूपेशन क्या होगी, इंप्रूव होगी। एक चीज बच्चों मैं आपको लाइफ लेसन सिखाता हूं, कभी भी लोन सही या गलत है वो किस चीज पर डिपेंड करता है कि वो आपको कितनी प्रोडक्टिविटी दे रहा है, ठीक है। अगर आप लोन ले ले हो, लोन लेके सब खा पी गए, पैसे खत्म कर दिया, उड़ा दिया, घूम फिर लिए, तो वो लोन आपको डेब्ट ट्रैप में फंसा देगा। लेकिन आप लोन लेके कुछ प्रोडक्टिव काम करते हो जिससे आपके पास चार पैसा आएगा, तो वो लोन ले लेना चाहिए, ठीक है। कभी लोन लो तो मेरी इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। आगे क्या है, आगे अगला क्वेश्चन देखिए। तो poor poor rural labourers like Thulasi often do not have access to good medical facilities, good schools and other resources, ठीक है। जैसे हमने देखा था थुलासी के केस में क्या है कि उनके पास में दूसरी फैसिलिटीज नहीं है, फैसिलिटीज तो है लेकिन उनके पास में मौका नहीं है कि वो उन फैसिलिटीज को अफोर्ड कर पाए, पैसा नहीं है। तो you have read about inequality in the first unit of this text. जब आप सिक्स्थ में Civics पढ़ना चालू करते हैं, पहले चैप्टर ही आपके क्या थे, पहले चैप्टर में ही आपने ये चीजें देखी थी इनइक्वालिटीज क्या होती है, और उन्हीं इनइक्वालिटीज के कारण सोसाइटी डिवाइड हो जाती है। जिसके पास पैसा है वो अमीर हो गया, जिसके पास पैसा नहीं है वो गरीब हो गया, ऊंच नीच आ गई है। तो अब अमीर आदमी गरीब आदमी को अपने बाजू में नहीं बैठने दे रहा है, ठीक है। इनइक्वालिटीज के बारे में पढ़ा आपने, और उसी इनइक्वालिटी के कारण जो गरीब है वो फैसिलिटीज को अफोर्ड नहीं कर पा रहा है, वो एंजॉय नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो थीम समझना क्वेश्चन की, ये होता है। अब क्या होता है, तो हमने यहां पे ये देखा the difference between her and Ramalingam. Ramalingam क्या है, एक बड़ा किसान था। थुलासी हमने क्या देखी, एक लेबर थी जो रामालिंगम के खेतों में काम करती है। तो दोनों के बीच में डिफरेंस है, ठीक है। एक के पास में पैसा है, सारी फैसिलिटीज है, दूसरे के पास कुछ नहीं है। तो the difference between her and Ramalingam is one of inequality. ये एक तरह की इनइक्वालिटी है दोनों के बीच में जो डिफरेंस है ना, रामालिंगम के बीच में और थुलासी के बीच में एक तरह की इनइक्वालिटी है, ठीक है। इनइक्वालिटी कैसे है, एक के पास सब कुछ है, एक के पास कुछ नहीं है, असमानताएं हैं ये, ठीक है। अब क्वेश्चन देखो, तो do you think this is do you think this is a fair situation, क्या ये एक फेयर सिचुएशन है, क्या ऐसा होना चाहिए समाज में, ठीक है। What do you think can be done, आपको क्या लगता है क्या किया जाना चाहिए इस चीज के लिए, डिस्कस इन क्लास। अब ये डिस्कशन वाला मैटर है, इसका आंसर ना भी दें तो भी चल जाएगा, ना दें क्या आपको, नहीं, दे देते हैं, ठीक है। लेकिन देखो क्या चीज है आपको डिस्कस करना चाहिए अपने क्लासमेट्स के साथ में, आप ये डिस्कस करना, सोचना, और क्योंकि ये ऐसी चीजें हैं जो थॉट प्रोवोकिंग है, आपको सोचने पे मजबूर करेगी, और जहाँ आपने सोचना चालू कर दिया वहाँ आपने बढ़ना चालू कर दिया, जितना सोचोगे उतना बढ़ोगे, ठीक है। तो आप ये डिस्कस करना, ये इनइक्वालिटी सही है नहीं है, क्यों होती है इनइक्वालिटीज, किस चीज के लिए हमें मतलब किसे रिस्पॉन्सिबल समझना चाहिए इनइक्वालिटीज के लिए, आप मुझे बताना सोच के, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। तो नो, अब यहाँ पे अगर हम देखें तो इनइक्वालिटीज नहीं होना चाहिए, no, but in India it is a major problem, होनी तो नहीं चाहिए, पर अफसोस क्या है कि इनइक्वालिटीज होती है। इनइक्वालिटीज किसे पसंद होती है बताओ? सभी लोग समान रहे, सभी इंजॉय करें, कितना अच्छा लगेगा, ठीक है, लेकिन इनइक्वालिटीज तो होती है। तो no, but in India it is a major problem. Here also the main difference between them is that the that the living standard. और मेन डिफरेंस क्या हो जाता है कि इनइक्वालिटी के कारण लिविंग स्टैंडर्ड आपको ऊपर नीचे देखने को मिलेगा। रामालिंगम अच्छा खाएगा, अच्छी फैसिलिटीज एंजॉय करेगा, अच्छा खाना, अच्छी फैसिलिटीज को छोड़ के क्या है वो एजुकेशन, हेल्थ, इन चीजों को, इन बेसिक फैसिलिटीज को अफोर्ड कर सकता है। और वहीं पे हम लेबर की बात करें, जैसे थुलासी की बात करें, तो वो नहीं कर सकती इन सारी चीजों को, उनके लिविंग स्टैंडर्ड में डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है। Also some people lead a happy and joyful life, जिनके पास पैसा होगा तो वो क्या होगा, they will lead a happy and joyful life relatively, ठीक है। थुलासी के कंपेरिजन में क्या है कि वो एक हैप्पी, एक जॉयफुल लाइफ जी सकेगा रामालिंगम, ठीक है, क्योंकि उसके पास फैसिलिटीज है। While the other has to work hard for their daily bread, ठीक है। बाकी दूसरे लेवल पर अगर आप देखोगे, दूसरे एंगल से देखोगे, तो दूसरे लोगों को क्या करना पड़ रहा है, बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़ रही है, और मेहनत सिर्फ दो वक्त के खाने के लिए, शौक, फैसिलिटीज, लिविंग स्टैंडर्ड, ये सब गया एक तरफ, सिर्फ अपने आप को सर्वाइव करने के लिए उन्हें क्या करना पड़ता है, बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़ती है। ये हो गया। तो अब पांचवा क्वेश्चन क्या है, ये सारे डिस्कशन वाले फैक्ट है, मैं आपको इन डिटेल बता रहा हूँ ताकि आप डिस्कस करो, ठीक है। सिर्फ इधर से सुन के इधर से निकालना नहीं है, उसको प्रोसेस करना है यहाँ पे, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन देखो क्या है, what do you think the government can do to help farmers like Shekhar when they get into debt? Discuss, इसे भी डिस्कस करते देखो। हमने क्या देखा था कि शेखर जो है उसे अगर पैसे की रिक्वायरमेंट रहेगी तो वो क्या करेगा, वो लोन लेगा, ट्रेडर से लोन ले लिया। अब वो लोन अगर नहीं चुका पा रहा है तो फंस गया डेप्ट ट्रैप में। अब जब डेप्ट ट्रैप में वो फंस गया तो उसके चलते क्या होगा, हो सकता है उसे अपनी जो जमीन है वो बेचना पड़ जाए, छोटी सी तो जमीन है और उसमें से भी उसे हिस्सा बेचना पड़ सकता है। या फिर कहना, कह सकते हैं कि वो लॉस खा के काम करेगा। लॉस खा के कैसे काम करेगा कि ट्रेडर को उसको जबरन अपनी फसल बेचना पड़ेगी। ट्रेडर को जब अपनी फसल बेचना पड़ेगी तो वो हो सकता था कहीं और जाके बेच के ज्यादा अच्छी कीमत ले सकता था, लेकिन कर्ज के तले फंसा हुआ है ना, तो कम दाम में अपनी फसल बेच रहा है। तो इस समस्याओं को सुलझाने में गवर्नमेंट क्या रोल प्ले कर सकती है, डिस्कस करो। चलो, तो their debt must be pardoned. सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि अगर गवर्नमेंट ये देख रही है कि उनके ऊपर ज्यादा कर्ज है तो कर्ज माफी एक सोल्यूशन हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में नहीं है, ठीक है, मेरा पर्सनल ओपिनियन। क्यों? क्योंकि उससे फिर क्या है, आप देखोगे तो ये गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर आ जाएगा। हमें प्रेशर को रिलीज करना है, ऐसा नहीं कि प्रेशर को शिफ्ट करना है। तो यहाँ पे क्या है, देयर डेप्ट मस्ट बी पार्डन एक ऑप्शन हो सकता है, चलो ठीक है। ये एक अच्छी चीज है कि rate of interest might be decreased.
जो ट्रेडर है, ट्रेडर बहुत ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज करेगा तो उसके चलते रिपेमेंट में दिक्कत जाएगी, तो उनके जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसको डिक्रीज किया जाए ताकि कम रेट ऑफ इंटरेस्ट रहे तो उसे चिंता भी रहे कि आप अगर नहीं पे करूंगा तो कम कम करके ज्यादा हो जाएगा, लेकिन कम रहेगा तो वो जल्दी से रीपे कर पाएगा। और क्या है देखो, अब जल्दी से रीपे करने की बात आ रही है, अगर हम टाइम को ही बढ़ा दें कि एक लंबा समय दे दो उनको कि धीरे धीरे आप इतने सालों में दे देना, तो वो भी क्या हो जाएगा, उनके ऊपर प्रेशर रिलीज कर देगा, ठीक है। तो यहां पे क्या है, the government can also give them sufficient time to return the debt. अगर किसी के ऊपर कर्ज है तो गवर्नमेंट कहीं कहीं ना कहीं ऐसे मैकेनिज्म को बनाए कि उनके कर्ज को चुकाने के लिए उन्हें लंबा समय मिल जाए, ठीक है, थोड़ा ज्यादा टाइम मिलेगा तो हम आसानी से रिपे कर पाएंगे, ठीक। शेखर जैसे किसान जो है जो कर्ज के तले दब गए हैं वो जल्दी से रिपे नहीं कर पा रहे, लेकिन आप उन्हें एक ज्यादा टाइम दे दे रहे हो तो वो धीरे धीरे करके रिपे कर देंगे, ठीक है। In case of natural hazard the loss should immediately be calculated and also some relaxation on debt be given. अब क्या होता है, मैंने आपको बताया किसानी क्या है, एक तरह से एक पूरा रिस्क, मतलब बहुत सट्टा की तरह होता है। सट्टा समझते हो ना, जो जुआ खेलते, गैम्बलिंग, गैम्बलिंग की तरह होता है किसानी। क्यों? क्योंकि आप तो ये सोच के बीज लगा रहे हो कि आप कल ये पौधा बनेगा, इसको मैं काटूंगा, हार्वेस्ट करूंगा और फिर पैसा कमाऊंगा। लेकिन अगर आप कुछ नेचुरल हजार्ड हो गया, मान लो बारिश ज्यादा हो गई, बारिश कम हुई, या फिर बारिश हुई नहीं, या फिर मान लो किसी तरह की पेस्ट ने अटैक कर दिया, टिड्डी आई थी अभी, ठीक है, इन्होंने हमला कर दिया, तो क्या होगा, तो एक तरह से आपकी फसल खराब हो गई। तो अब यहां पे किसान क्या है, किसान के पास कुछ नहीं बचा। तो इस सिचुएशन में क्या होना चाहिए कि जितना लॉस हुआ उसको इमीडिएटली क्या किया जाना चाहिए, कैलकुलेट किया जाना चाहिए, किसी प्रकार का कंपनसेशन दे दो या फिर उनके ऊपर डेप्ट है तो उसमें रिलैक्सेशन मिल जाए, ये चीज होना चाहिए, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा चैप्टर जो है पूरी तरह से कंप्लीट होता है, थ्योरी पार्ट पे भी, क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट पे भी। चैप्टर हुआ पूरी तरह से कंप्लीट, पूर्ण आहुति देते हैं, स्वाहा बोलते हैं, ठीक है। चैप्टर हुआ है कंप्लीट। यहां पे किसी प्रकार के डाउट है feel free to ask in comment section. Magnet brains पे आपको क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में अवेलेबल है। आप बहुत आसानी से अपना सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हो। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी Magnet Brains के बारे में बताइए। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.